Kunal, Kunal, where are you? We are getting late बेटा। तभी वहां कुणाल आता है।
I am ready mom. By the way good morning.
Good morning. चले। दोनों ऑफिस के लिए निकलने लगते हैं, तभी वहां पायल आ जाती है। एक मिनट, कहाँ जा रहे हैं आप लोग? नाश्ता तो कर लीजिए। नहीं बेटा, we are already very late. हमारी आज एक मीटिंग भी है एक प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग। पर ऐसे बिना ब्रेकफास्ट किए जाना ठीक नहीं है, और आप लोग काम की वजह से लंच भी करना भूल जाते हैं। बस पाँच मिनट दीजिए मुझे, मैं ब्रेकफास्ट पैक करके देती हूँ आप दोनों के लिए, ओके? बस पाँच मिनट। पर तब तक पायल वहां से जल्दी से किचन में चली जाती है। निशा कुणाल की तरफ देखती है। तुम्हारी बीवी भी ना,
क्या कर सकते हैं, ऐसी ही है।
पर प्यारी है। वो दोनों आपस में बात कर ही रहे थे कि तभी वहां कुणाल के पिता हेमंत आ जाते हैं।
निशा, हमारी कंपनी गुप्ता जी से जो रॉ मटेरियल्स लेती थी, तुमने उनका कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दिया। मुझे गुप्ता जी का फोन आया था अभी।
हाँ, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दिया मैंने उनका।
पर क्यों?
जब हमें उनसे अच्छा सामान किसी और डीलर से मिल रहा है, वो भी कम दामों में, तो हम उनसे माल क्यों लें?
गुप्ता जी हमारी कंपनी में पिछले 20 सालों से सामान सप्लाई कर रहे हैं। वो तब से हमारे साथ हैं जब ये कंपनी उस बुलंदी पर नहीं थी जिस पर आज है, और तुमने उनका ही कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दिया। उनका सबसे बड़ा सोर्स ऑफ इनकम हमारी कंपनी ही है। बिजनेस और ह्यूमन एथिक्स नाम की भी कोई चीज होती है।
लिसन, अगर हम बिजनेस में रिश्ते बनाने बैठेंगे तो कभी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। सारी जिंदगी एथिक्स के नाम पर बोझ तो नहीं ढोया जा सकता ना। और वैसे भी ऑफिस में क्या हो रहा है और क्या नहीं, उससे आपका कोई मतलब नहीं होना चाहिए। सात साल से आप घर पर हो ना, तो यहीं की जिंदगी में खुश रहिए ना। ऑफिस में मैं और मेरा बेटा संभाल लेंगे। हेमंत को निशा की बात बहुत बुरी लगती है। वो उम्मीद भरी नजरों से कुणाल की तरफ देखता है, पर वो भी मुंह घुमा लेता है। पायल हाथ में टिफिन पकड़े दूर खड़ी सब देख रही थी। वो टिफिन लेकर उनके पास आती है और कुणाल को पकड़ा देती है।
थैंक्स.
निशा कुणाल दोनों ऑफिस के लिए निकल जाते हैं। हेमंत और पायल उन दोनों को जाते हुए देखते हैं। पापा चलिए ब्रेकफास्ट कर लीजिए चलकर।
नहीं बेटा, मुझे भूख नहीं है, तुम कर लो,
लेकिन हेमंत उसके सर पर हाथ रखते हैं।
तुम खा लो।
ये कहकर वो दुखी होकर वहां से चले जाते हैं। पायल उन्हें जाते हुए देखती है। दूसरी तरफ निशा और कुणाल ऑफिस पहुंचते हैं। वो दोनों एक ही केबिन में साथ बैठकर कुछ डिस्कस कर रहे थे कि तभी वहां उनके ऑफिस में काम करने वाले मिस्टर मेहरा आते हैं।
May I come in ma'am?
Yes mister Mehra, come in. कहिए, कोई काम था आपको?
काम तो नहीं था, बस कुछ बात करनी थी।
बोलिए।
वो मैम, मेरी बेटी की पढ़ाई खत्म हो गई है, उसने लॉ की पढ़ाई करी है, बहुत इंटेलिजेंट है वो। मैं चाह रहा था कि अगर हमारी कंपनी में उसे एज इंटर्न रख ले और हमारी कंपनी के लीगल एडवाइजर मिस्टर खन्ना के अंडर वो इंटर्नशिप कर ले तो उसके करियर को अच्छा बूस्ट मिल जाएगा।
ठीक है, आप कल से उसे ऑफिस बुला लीजिए। मिस्टर खन्ना से मैं बात कर लूंगी।
Thank you so much ma'am.
ये कहकर मिस्टर मेहरा जाने लगते हैं, तभी निशा बोलती है, वैसे आपका एक बेटा भी है ना, उसने भी लॉ किया है?
जी, पर उसका ज़्यादा मन नहीं लगता। वो अपने करियर को लेकर ज़्यादा सीरियस नहीं है। हम उसे समझाते रहते हैं, पर कोई खास फ़र्क नहीं पड़ता उस पर। एक काम करिएगा, बेटी के साथ कल अपने बेटे को भी ऑफ़िस बुला लीजिएगा। हो सकता है ऑफ़िस आकर उसका काम में मन लगने लगे। जी ठीक है, thank you sir.
Mehra cabin से चले जाते हैं। अगले दिन मिस्टर मेहरा की बेटी प्रिया और उनका बेटा पीयूष ऑफ़िस आते हैं। वो निशा और कुणाल से मिलते हैं। तुम दोनों मिस्टर खन्ना से मिल लो जाकर, वही तुम्हारे इंटरव्यू लेंगे। Okay ma'am. प्रिया और पीयूष मिस्टर खन्ना के केबिन में चले जाते हैं। मिस्टर खन्ना उनका इंटरव्यू लेते हैं। थोड़ी देर में वो दोनों ऑफ़िस चले जाते हैं। मिस्टर खन्ना को कुणाल अपने केबिन में बुलाता है।
How are they? That girl Priya was superb. वो बहुत शार्प और इंटेलिजेंट है। अगर उसे प्रॉपर गाइडेंस मिले तो वो बहुत आगे जा सकती है सर.
कुणाल हाँ में सिर हिलाता है।
And what about that boy Piyush? वो भी ठीक ही है, अपनी बहन जितना नहीं, पर अगर मेहनत करे तो काम समझ जाएगा। आप एक काम करिए मिस्टर खन्ना, आप ज़्यादा फोकस पीयूष पर करिए, उसे हर चीज़ अच्छे से सिखाइए। मैंने सोचा है कि उसे इंटर्नशिप पूरी होने के बाद जॉब पर रखूँगा। बट सर, प्रिया उससे कहीं ज़्यादा बेटर है। अगर हम उसे जॉब पर रखेंगे तो वो एक बहुत अच्छी एम्प्लॉय साबित होगी। मैंने आपसे आपकी एडवाइस नहीं मांगी, बट आपने फिर भी दी, तो उसके लिए थैंक यू सो मच. पर the harsh reality is I am the boss, तो अनफॉर्चुनेटली आपको मेरी बात माननी ही पड़ेगी। I hope it's clear now.
Khanna का चेहरा उतर जाता है और वो चुपचाप हाँ में सिर हिलाकर वहाँ से चले जाते। शाम को निशा और कुणाल घर आते हैं। सब लोग डाइनिंग टेबल पर बैठे हुए थे और खाना खा रहे थे। कुणाल, आज मैंने आपकी फेवरेट पनीर बटर मसाला बनाया है।
Hey, thanks.
पायल, तुमने हमें और हमारे घर को बहुत कम समय में अच्छे से संभाल लिया है। लगता ही नहीं तुम्हें इस घर में आए हुए सिर्फ़ छह महीने हुए हैं। पायल अपनी ही सोच में गुम यूँ ही बोल देती है। हम्म, लगता तो मुझे भी नहीं है कि इतने वक्त से मैं यहाँ ऐसे रह रही हूँ। मतलब? निशा सवालिया नज़रों से उसकी तरफ़ देखती है। पायल खुद को संभालते हुए बोलती है, अम, मेरा मतलब है कि वक्त का पता ही नहीं चला। आप लोगों ने मुझे इतने प्यार से अपना लिया है। निशा के चेहरे पर मुस्कान आ जाती है। By the way Kunal, mister Khanna से बात हुई तुम्हारी। खन्ना जी बता रहे थे कि प्रिया काफ़ी शार्प और इंटेलिजेंट है। कुणाल कुछ बोलता उससे पहले ही हेमंत बोलते हैं।
मिस्टर मेहरा की बेटी, वो तो बहुत टैलेंटेड है। जब वो कॉलेज में थी तब एक बार मैं उससे मिला था। बहुत एम्बिशियस और पैशनेट थी। बेटा भी उनका ठीक ही था, पर ज़्यादा सीरियस नहीं था अपनी लाइफ और करियर को लेकर। मॉम, मैंने मिस्टर खन्ना से कहा है कि वो पीयूष पर स्पेशल फोकस करें। इंटर्नशिप के बाद मैं उसे जॉब देने के बारे में सोच रहा हूँ।
पर अगर जॉब देनी ही है तो प्रिया को कंसिडर कर सकते हैं।
उसे कंसीडर करके क्या होगा? अल्टीमेटली उसे शादी होकर जाना ही है। उससे बेहतर है हम उस चीज़ में अपना मनी और टाइम इन्वेस्ट करें जो लॉन्ग टर्म हमारे साथ रहेगा। ये कैसी बातें कर रहे हो तुम? सिर्फ़ इसीलिए कि वो लड़की है। तुम एक डिजर्विंग कैंडिडेट की जगह लेस डिजर्विंग को दे दोगे। और कहा की सोच है कि शादी के बाद वो काम नहीं करेगी।
डैड, भगवान ने बाहर के काम लड़कों के लिए और घर के काम लड़कियों के लिए बनाए हैं। जो जिसका काम है वो वही करते अच्छा लगता है। प्रिया को अल्टीमेटली घर ही संभालना है, तो उससे बेटर है हम पीयूष को जॉब पर रखें, जिससे उसकी फाइनेंशियली भी हेल्प हो जाए और जॉब भी लग जाए। सीरियसली ऐसी सोच है तुम्हारी? अगर ऐसा है तो तुम्हारी मॉम भी तो वर्किंग करती हैं, तो उन्हें भी रोक दो तुम। उस हिसाब से उनका काम भी तो बस घर संभालना है। डैड प्लीज, मॉम के बारे में हम बात ना करें तो ही बेहतर होगा। उनकी परिस्थिति अलग थी। क्या अलग है? जस्ट से it. Mom के ऊपर घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, क्योंकि आप ठीक से ऑफिस नहीं संभाल पाते थे। अगर मॉम आगे ना बढ़ती तो पता नहीं हमारे बिजनेस का क्या होता। व्हाट? डैड प्लीज, मुझे इस बारे में कोई बात नहीं करनी।
ये कहकर कुणाल वहां से चला जाता है। हेमंत निशा की तरफ देखते हैं। उनकी आंखों में गुस्सा और दुख साफ झलक रहा था। पायल ये सब कुछ देख रही थी पर वह चुप थी। निशा हेमंत की तरफ देखती है और उठकर चली जाती है। पायल हेमंत की तरफ देखती है। उसकी आंखों में भी दुख था। वो बिना कुछ कहे वहां से चली जाती है। अब वहां सिर्फ हेमंत बैठे थे। आधी रात हो चुकी थी। कुणाल बेड पर सो रहा था और उसके बगल में पायल लेटी हुई थी। कुणाल को प्यास लगती है। वो पास रखे जग को देखता है पर वो खाली था। पायल यह देख लेती है। मैं लेकर आती हूँ। पायल जग लेकर किचन में जाती है और पानी लेकर रूम में जाने लगती है। तभी उसकी नजर हेमंत पर पड़ती है जो अभी भी डाइनिंग टेबल पर ही बैठे हुए थे। पायल सोचती है, ये पापा यहाँ ऐसे क्यों बैठे हैं? वो रूम में जाती है और पानी रखकर बाहर जाने लगती है।
कहाँ जा रही हो?
आ, अभी आती हूँ, किचन में लाइट ऑफ करना भूल गई हूँ।
ओके।
कुणाल सो जाता है और पायल बाहर हेमंत के पास आ जाती है। अरे पापा, आप यहाँ ऐसे क्यों बैठे हैं? क्या बात है?
नहीं, कुछ नहीं। तुम अभी तक सोई नहीं?
मैं पानी लेने आई थी किचन में तो आपको देखा। पायल उसके पास बैठ जाती है। क्या बात है, आप बहुत उदास लग रहे हैं।
नहीं, उदास नहीं हूं। और उदास होकर मिलेगा भी क्या?
बात क्या है पापा, आप ऐसे क्यों बोल रहे हैं?
एक बात बताओ बेटा, तुम अपनी जिंदगी में क्या करना चाहती थी? आई I mean mean, हर इंसान का कोई ना कोई सपना होता है कि जिंदगी में मैं ये अचीव करना चाहता हूं या चाहती हूं। तुम क्या चाहती थी?
आज ही सवाल क्यों पापा?
बस ऐसे ही बताओ ना।
पायल हल्का सा मुस्कुराकर खुद में खो जाती है और बोलती है, मैं आर्किटेक्ट बनना चाहती थी। मुझे लोगों के घर, ऑफिस, इन सब के नक्शे बनाना बहुत अच्छा लगता था। मैंने सपना देखा था कि एक दिन इतना ऊंचा उठूंगी कि अपने पैसे और टैलेंट से एक ओल्ड एज होम डिजाइन करूंगी जिसमें हर तरह की फैसिलिटीज होंगी। जो भी बुजुर्ग कुछ भी करना चाहेंगे उसकी सुविधा वहां होगी। हेमंत बस पायल को देखे जा रहे थे। चेहरे पर एक बहुत प्यारी सी मुस्कान थी।
और अब?
पायल अपने ख्यालों से बाहर आती है और साथ ही उसके चेहरे की मुस्कान भी फीकी पड़ने लगती है। वक्त के साथ बहुत से अरमान दफन हो जाते हैं पापा, और कभी कभी मकसद भी बदल जाते हैं। उसकी आंखों में गुस्सा उतरने लगता है।
इस घर की छत के नीचे न जाने कितनों के सपने दफन होंगे। एक वो थी।
पायल हेमंत की तरफ देखने लगती है। हेमंत बोलते बोलते रुक जाते हैं।
काफी रात हो गई है बेटा, सो जाओ जाकर।
ये कहकर हेमंत वहां से चले जाते हैं।
अपने सपनों के साथ तो मैंने समझौता कर लिया पापा, पर अपने मकसद के साथ कभी नहीं करूँगी। वो पूरा होकर रहेगा, फिर उसकी मुझे कोई भी कीमत क्यों ना चुकानी पड़े। क्या मकसद है पायल का जिससे वो हर हाल में पूरा करना चाहती है? इतनी पढ़ी लिखी होने के बाद भी वो अपने सपनों के साथ समझौता करने के लिए क्यों मान गई? ये तो वक्त ही बताएगा। अगले दिन से मिस्टर मेहरा के दोनों बच्चे प्रिया और पीयूष ऑफ़िस आने लगते हैं और खन्ना जी के साथ बैठकर सीखने लगते हैं। कुणाल के कहने पर मिस्टर खन्ना पीयूष पर ही ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देते थे और प्रिया को बस थोड़ा बहुत बता दिया करते थे। ये सिलसिला लगभग पंद्रह दिन से चल रहा था। प्रिया सब समझ रही थी, पर चाहकर भी कुछ कर नहीं पा रही थी। उसका मन बहुत दुखी था। एक दिन पायल कुणाल को उसकी एक फ़ाइल देने ऑफ़िस आती है। कुणाल, ये लो तुम्हारी फ़ाइल, यही थी ना?
हाँ यही थी। Thank you so much Payal. अगर तुम ना होती तो पता नहीं मेरा क्या होता।
तुम्हारा कुछ होने के लिए मेरा होना तो बहुत ज़रूरी है तो भला मैं कैसे ना होती? कुणाल को उसकी बात समझ नहीं आती, वो उसकी तरफ़ सवालिया नज़रों से देखता है। <laughs> जहाँ तुम, वहाँ मैं। कैसे नहीं होंगी कुणाल? पत्नी हूँ तुम्हारी, मुझे तो होना ही है।
हाँ सही कहा। अब आई हो तो रुक जाओ थोड़ी देर। मैं खाना खा लूँ, फिर चली जाना।
ठीक है, दोनों केबिन में पड़े सोफे पर बैठ जाते हैं और कुणाल खाना खाने लगता है।
हम्म बहुत अच्छा है। तुम्हारे हाथ में सच में जादू है पायल। मन करता है चूम लूँ।
पायल बस उसे गुस्से भरी मुस्कान के साथ देख रही थी। सिर्फ़ हाथ में ही नहीं, मैं पूरी जादूगरनी हूँ। अगर और जादू दिखा दिए तो कहीं तुम्हारे पैरों तले ज़मीन ना निकल जाए। कुणाल उसकी तरफ़ देखने लगते हैं और फिर उसके चेहरे पर हँसी आ जाती है।
तुम हर समय मज़ाक कैसे कर लेती हो?
टैलेंट है। पायल कुणाल को थोड़ा और करीब जाती है और धीरे से बोलती है, कहीं मज़ाक मज़ाक में कोई सच ना निकलवा लूँ, थोड़ा बच के रहना। वो पीछे हो जाती है और मुस्कुराने लगती है। कुणाल बस उसे देखता रह जाता है। शाम को खाने में क्या खाओगे?
हाँ?
अरे खाने में क्या खाओगे पूछ रही हूँ।
आ, जो तुम्हारा मन करे बना देना।
अरे ऐसे कैसे? पति की पसंद नापसंद का ख्याल रखना तो पत्नी का फ़र्ज़ होता है। मैं अपनी मर्ज़ी से थोड़ी कुछ बना सकती हूँ। जो तुम कहो बना दूँगी।
पालक पनीर।
डन। चलती हूँ। शाम को घर पर मिलते हैं। कुणाल हाँ में सिर हिलाता है। पायल जाने लगती है कि तभी कुणाल उसे रोकता है।
पायल कभी कभी तुम बहुत अजीब सी बातें करती हो समझ नहीं आती।
हाँ। अब ऐसे ही हूँ। तुम्ही ने पसंद किया था।
या that's right.
Bye.
Bye.
Payal Kunal के केबिन से निकल जाती है और घर जाने के लिए अपनी गाड़ी के पास पार्किंग में आती है। वो अपनी गाड़ी में बैठने ही वाली थी कि उसे किसी लड़की के रोने की आवाज़ आती है। ये रोने की आवाज़ कहाँ से आ रही है?
वो अपने आसपास देखती है तो एक गाड़ी के पीछे टेक लगाए प्रिया ज़मीन पर बैठी थी और रो रही थी। पायल उसके पास जाकर बैठ जाती है। कौन हो तुम और यहाँ ऐसे अकेले बैठकर रो क्यों रही हो? कुछ नहीं। देखो, जब तक तुम अपनी परेशानी बताओगी नहीं तब तक उसका सोल्यूशन कैसे निकलेगा? बताओ मुझे, हो सकता है मैं तुम्हारी कुछ मदद कर दूं। प्रिया पायल की तरफ देखती है। मेरा नाम प्रिया है। मेरे पापा इसी ऑफिस में काम करते हैं। मैंने और मेरे भाई ने लॉ की पढ़ाई की है और पापा ने मुझे और मेरे भाई को यहाँ एज इंटर्न्स ज्वाइन करवा दिया है। मेरा इंटरव्यू बहुत अच्छा हुआ था। मेरे गाइड मुझसे बहुत इंप्रेस हुए थे। मैं भी बहुत खुश थी कि मुझे कुछ सीखने को मिलेगा, पर जैसा मैंने सोचा था वैसा कुछ नहीं हुआ। हम दोनों को यहाँ ज्वाइन किए पंद्रह दिन हो गए हैं, पर मुझ पर कोई खास ध्यान ही नहीं दिया जाता। सारा टाइम मेरे भाई को सिखाने में ही निकल जाता है। ऐसा नहीं है कि मुझे इस बात से कोई दिक्कत है, मैं खुश हूँ उसके लिए, पर मेरे साथ ऐसा व्यवहार क्यों, जबकि मैं काम उससे ज्यादा अच्छा करती हूँ। वो फिर से रोने लगती है। पायल मन में सोचती है, शायद ये वही है जिसकी उस दिन घर में बात हो रही थी। पायल को प्रिया के लिए बहुत बुरा लगता है। प्रिया खुद को संभालते हुए कहती है, I am sorry, मैं न जाने आपसे क्या क्या कह गई। It's okay, कभी कभी मन हल्का करना भी जरूरी होता है। प्रिया हाँ में सिर हिलाती है। वैसे आप कौन है? इससे पहले आपको यहाँ कभी देखा नहीं। मैं कुणाल मल्होत्रा की वाइफ हूँ, पायल मल्होत्रा। प्रिया ये सुनकर डर जाती है। I am really really sorry ma'am, मुझे पता नहीं था। आ, आ, आप प्लीज सर से कुछ मत बताइएगा, वरना मेरे पापा की नौकरी जा सकती है। I request you. Relax, तुम्हें परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। मैं किसी से कुछ नहीं कहूंगी। तुम मुझे अपना फोन नंबर दो। जी, फोन नंबर? प्रिया घबराते हुए पायल को अपना नंबर देती है। Don't worry and wish you all the best for your future. Priya को कुछ समझ नहीं आता। पायल वहां से मुस्कुराते हुए चली जाती है। अगले दिन प्रिया ऑफिस में बैठी हुई थी और खन्ना जी पीयूष को कुछ समझा रहे थे कि तभी प्रिया का फोन बजता है। प्रिया फोन रिसीव करने केबिन से बाहर आती है। Hello,
Am I to speaking Miss Priya?
speaking.
Hello Miss Priya, मैं लॉयर श्याम मलानी बोल रहा हूँ।
Lawyer Shyam Malani? Hello hello sir.
मुझे अपने ऑफिस में एक असिस्टेंट की जरूरत है, क्या आप ये जॉब करना चाहेंगी?
प्रिया हैरान रह जाती है। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या बोले। बट सर, मेरे पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है। इनफैक्ट मैं तो इसी साल पास आउट हुई हूँ और एक जगह इंटर्नशिप कर रही हूँ।
Not a problem. आपकी इंटर्नशिप कब खत्म हो रही है?
पंद्रह दिन बाद।
ठीक है, तो उसके बाद आप मुझसे मेरे ऑफिस में आकर मिलिए। रही बात काम सीखने की, तो वो तो आप यहाँ सीख जाएंगी।
Thank you, thank you so much sir.
You are welcome.
Sir, एक बात पूछ सकती हूँ आपसे? आपको मेरे बारे में कैसे पता चला?
प्रिया बेटा, एक तुम्हें तुम्हारी आगे की जिंदगी के लिए एडवाइस देता हूँ, जितना जरूरत हो बस उतना ही जानो, खुश रहोगी जिंदगी में।
प्रिया चुप हो जाती है।
See you in the office, hopefully very soon.
Yes sir.
फ़ोन डिस्कनेक्ट हो जाता है। प्रिया मन में सोचती है, ये ज़रूर पायल मैम की वजह से ही हुआ है। Thank you so much ma'am. Malani के सामने पायल बैठी हुई थी उनके केबिन में। Thank you so much uncle, आपने मेरे कहने पर प्रिया को मौका दिया। उसकी गारंटी मैं लेती हूँ। She won't give you a chance of complain.
जानता हूँ, तुम कह रही हो तो ज़रूर उसमें कोई बात होगी। मुझे पता है कि तुम्हें टैलेंट और इंसान समझने की समझ है। तुम्हारे पिता और मैं बचपन के दोस्त रहे हैं। वो तो अब रहा नहीं, पर बेटी जैसी हो तुम मेरी। बेटी पर इतना भरोसा तो करूँगा ही।
Thanks uncle, मैं चलती हूँ। पायल जाने लगती है कि तभी मिस्टर मलानी बोलते हैं।
बाय द वे, इस वक्त प्रिया कहाँ इंटर्नशिप कर रही है?
पायल एक गहरी सांस छोड़ते हुए कहती है, Malhotra group of industries.
What, ये तो तुम्हारे हस्बैंड की कंपनी है। तुम उससे क्यों नहीं बात करती प्रिया के लिए?
मैं चाहती हूँ प्रिया आपसे काम सीखे।
पर क्यों?
अंकल, अभी कुछ देर पहले आपने कहा था कि जितना कम जानो उतना ही अच्छा होता है। वक्त आने पर सब बताऊँगी। मलानी हाँ में सिर हिलाते हैं। पायल वहाँ से चली जाती है। वक्त गुजरने लगता है। प्रिया की internship Malhotra group of industries में खत्म हो गई थी और उसने मिस्टर श्याम मलानी को ऑफ़िस ज्वाइन कर लिया था, जहाँ उनकी गाइडेंस में वह अच्छी ट्रेनिंग मिल रही थी। पीयूष की इंटर्नशिप एक महीना और बढ़ा दी गई, जिसके बाद उसके जॉब पर रखने की बात चल रही थी। पायल भी दिन भर अपने ससुराल की जिम्मेदारियों को अच्छे से निभा रही थी। उसके परिवार में सब लोग उससे बहुत खुश थे। रात का वक्त था, घर पर सभी लोग सो चुके थे। पायल चुपचाप उठती है और कार लेकर कहीं चली जाती है। वो कार एक छोटे से घर के आगे रोकती है और घर के अंदर चली जाती है। अगली सुबह कुणाल सोकर उठता है और पायल को आवाज़ देता है।
पायल, पायल, ये पायल कहाँ चली गई? बुलाने पर भी नहीं आ रही।
वो उठकर हॉल में जाता है जहाँ उसकी मॉम न्यूज़पेपर पढ़ रही थी।
मॉम, आपने पायल को देखा?
नहीं, रूम में होगी।
रूम में नहीं है, काफ़ी देर से आवाज़ दे रहा हूँ, जवाब भी नहीं दे रही।
मैंने भी सुबह से उसे नहीं देखा। जब तक बाहर से हेमंत भी आ जाते हैं।
डैड, आपने पायल को देखा? मैं तो अभी बाहर से आ रहा हूँ, बाहर तो नहीं दिखी मुझे, यहीं कहीं होगी।
घर पर नहीं है? कुणाल, तुम उसे फ़ोन करके देखो।
हाँ।
कुणाल पायल को फ़ोन मिलाता है तो उसकी आवाज़ घर के दरवाजे से आती है। वो लोग दरवाजे की तरफ़ देखते हैं तो सामने पायल खड़ी थी, जिसके एक हाथ में पूजा की थाली और एक हाथ में फ़ोन था। कुणाल पायल के पास आता है।
पायल कहाँ थी तुम? पता है सब कितना परेशान हो गए थे।
I am sorry Kunal, I am sorry everyone. मैं मंदिर गई थी। पंडित जी ने मुझसे कहा था कि इस पूजा से घर में बरकत होती है और सलामती बनी रहती है, तो मैं वही करने गई थी। आप सब लोग सो रहे थे इसलिए मैंने डिस्टर्ब नहीं किया, मुझे माफ़ कर दीजिए। पायल, मैं जानती हूँ कि तुम हम सबसे बहुत प्यार करती हो, पर हमें भी तुम्हारी चिंता होती है। सॉरी मॉम, अगली बार से ध्यान रखूँगी।
निशा मुस्कुराते हुए हाँ में सिर हिलाती है और पायल के चेहरे पर एक जीत की मुस्कान लिए वहाँ से चली जाती है। पायल ऐसे ही अक्सर रात में उस घर से बिना बताए जाया करती थी, पर कहाँ वो किसी को नहीं पता था कि वो क्यों जाती है। वक्त बीतने लगा। एक दिन आसमान में एकदम काले बादल छाए हुए थे। लग रहा था मानो कोई तूफ़ान आने वाला हो। कुणाल अभी तक घर नहीं आया था। पायल उसे फ़ोन करती है। कुणाल, कहाँ हो तुम? मौसम कितना खराब हो गया है। प्लीज़ तुम जल्दी से घर आ जाओ।
हाँ पायल, मैं बस ऑफ़िस से निकल ही रहा हूँ। बस थोड़ी देर में घर आ जाऊँगा।
ठीक है, वो फ़ोन रख देती है। कुणाल भी ऑफ़िस से निकल गया था। बहुत तेज हवाएँ चलने लगी थी। कुछ भी ठीक से दिखाई नहीं दे रहा था। कुणाल को गाड़ी चलाने में बहुत परेशानी हो रही थी। दो घंटे हो गए थे। घर पर सभी बहुत परेशान थे। पायल, कुणाल को फ़ोन करके पता करो कि कितनी देर में आ रहा है। जी। पायल जैसे ही कुणाल को फ़ोन करने के लिए मोबाइल हाथ में लेती है, तभी उसका फ़ोन बजता है। कुणाल का फ़ोन। वो फ़ोन उठाती है। हेलो, कुणाल?
हेलो, जी मैं बांद्रा से बोल रहा हूँ। ये जिनका भी फ़ोन है उनका बहुत बुरा एक्सीडेंट हो गया है।
पायल के हाथ से फ़ोन छूट जाता है।
क्या हुआ पायल? बताओ बेटा।
वो फ़ोन उठाते हैं और वो आदमी उन्हें कुणाल के एक्सीडेंट की खबर देता है। निशा फूट फूट कर रोने लगती है। हेमंत भी बहुत परेशान हो जाते हैं। पायल सुन सी ज़मीन पर बैठी हुई थी। वो उठकर अपने कमरे में जाती है और कुणाल की तस्वीर को अपने हाथ में लेती है। तुम ऐसा नहीं कर सकते कुणाल, नहीं कर सकते तुम ऐसा। तुम ऐसे नहीं जा सकते। तुम्हें ज़िंदा रहना होगा, समझे तुम? तुम्हें ज़िंदा रहना ही होगा। मैं तुम्हें ऐसे जाने नहीं दूँगी। ये कहकर वो फूट फूट कर रोने लगती है। क्या है ये पहेली? आखिर चाहती क्या है पायल? क्यों जाती है वो अक्सर उस घर में? कौन सा राज दफन है वहाँ? क्या पायल और कुणाल का रिश्ता प्यार से बंधा है या वजह कुछ और है? कुणाल के एक्सीडेंट की खबर सुनकर पायल, निशा और हेमंत तुरंत हॉस्पिटल के लिए निकल जाते हैं। तीनों हॉस्पिटल पहुँचते हैं। डॉक्टर, मैं निशा मल्होत्रा, कुणाल मल्होत्रा की माँ। कैसा है मेरा बेटा? प्लीज़ बताइए।
देखिए मिसेस मल्होत्रा, हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं उन्हें बचाने की।
कोशिश? कोशिश से आपका क्या मतलब है डॉक्टर? आपको बचाना होगा मेरे बेटे को। पायल वहाँ खड़ी सब कुछ सुन रही थी। उसकी आँखों में आँसू और चेहरे पर एक अजीब सा दर्द था।
देखिए मिस्टर कुणाल का बहुत खून बह चुका है और अंदरूनी चोटें भी काफ़ी आई हैं। हमें उनका ऑपरेशन करना होगा। तो करिए डॉक्टर, जो कुछ करना पड़े करिए, पर मेरे बेटे को बचा लीजिए। ऑपरेशन शुरू करने से पहले मिसेस कुणाल मल्होत्रा को कॉन्सेंट पेपर्स पर साइन करना होगा। हाँ, अगर ऑपरेशन के दौरान पेशेंट को कुछ हो जाता है तो उसमें हॉस्पिटल की ज़िम्मेदारी नहीं है।
ये कैसी बेहुदा बात है?
देखिए मैम, ये हॉस्पिटल का रूल है। ये फॉर्मेलिटी मिसेस कुणाल मल्होत्रा को करनी ही होंगी। हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे उन्हें बचाने की।
देखिए, मैं पेपर्स पर साइन करने को तैयार हूँ। सब उसकी तरफ़ देखने लगते हैं। आप जल्द से जल्द ऑपरेशन शुरू करने की तैयारी करिए, डॉक्टर।
जी, मैं तुरंत पेपर्स रेडी कराता हूँ।
एक रिक्वेस्ट है आपसे, मैं एक बार कुणाल से मिलना चाहती हूँ।
पर वो इस कंडीशन में नहीं।
प्लीज़, मैं बहुत केयरफुली जाऊँगी। मेरी वजह से कोई स्ट्रेस नहीं होगा।
ठीक है, आइए।
पायल डॉक्टर के साथ कुणाल को देखने आईसीयू में जाती है। कुणाल बहुत ज़्यादा जख्मी हालत पर बेड पर लेटा हुआ था। उसकी ऑक्सीजन मास्क लगा रखा हुआ था।
बस पांच मिनट के लिए आप उनसे मिल लीजिए।
पायल हाँ में सिर हिलाती है और डॉक्टर वहाँ से चले जाते हैं। पायल बस कुणाल को देखे जा रही थी जो बहुत दर्द में था। तुम्हें ठीक होना होगा कुणाल, किसी भी हाल में। तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। भगवान मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। तुम ऐसे नहीं जा सकते कुणाल, नहीं जा सकते। पायल की आँखों में अजीब सा भाव था। डर और दर्द तो था, पर कुणाल को खोने का नहीं, बस उसके मरने का। थोड़ी देर में पायल वार्ड से बाहर आ जाती है। वो कंसेंट पेपर पर साइन करती है और कुणाल का ऑपरेशन शुरू हो जाता है। कुणाल का ऑपरेशन ओटी में चल रहा था और पायल हॉस्पिटल में स्थापित देवी माँ की मूर्ति के आगे हाथ जोड़े बैठी थी। उसके मन से बस एक ही दुआ निकल रही थी कि किसी भी तरह कुणाल की जान बच जाए। लगभग तीन घंटे बाद डॉक्टर ओटी से बाहर आते हैं। निशा और हेमंत तेज कदमों से उनके पास आते हैं। डॉक्टर, कुणाल कैसा है अब?
कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप सबकी दुआओं ने असर दिखा दिया। मिस्टर कुणाल मल्होत्रा अब खतरे से बाहर हैं।
उनकी ये बात सुनकर निशा और हेमंत बहुत खुश हो जाते हैं। दूर खड़ी पायल सब सुन रही थी। वो भी एक चैन की सांस लेती है।
हम उन्हें वार्ड में शिफ्ट कर रहे हैं। अभी उन्हें होश नहीं आया है, थोड़ी देर में आ जाएगा, पर वो अभी बहुत कमजोर हैं, रिकवर होने में टाइम लगेगा।
ऑपरेशन सक्सेसफुल हो गया ना? वैसे ही रिकवरी भी हो जाएगी मेरे बेटे की। Thank you doctor.
You are welcome.
ये कहकर डॉक्टर वहाँ से चले जाते हैं। थोड़ी देर में कुणाल को होश आता है और सब उससे मिलने के लिए वार्ड में आते हैं। कैसा है मेरा बच्चा? कुणाल हाँ में हल्के से सिर हिलाता है।
तुम बहुत जल्दी ठीक हो जाओगे बेटा।
तभी कुणाल की नज़र वहीं थोड़ी दूर पर खड़ी पायल पर पड़ती है। वो उसे देखने लगती है। हेमंत उसे ऐसे देख लेता है। वो निशा से कहते हैं,
चलो निशा, हम बाद में आकर कुणाल से मिल लेंगे, अभी उसे आराम करने दो बेटा।
वो निशा को पायल की तरफ़ देखकर हल्का सा इशारा करते हैं। वो हाँ में सिर हिलाती है और दोनों वहाँ से चले जाते हैं। अब वहाँ सिर्फ़ कुणाल और पायल थे। कुणाल पायल को इशारे से अपने पास बुलाता है। पायल थोड़े संकोच के साथ उसके पास आकर बैठ जाती है। कुणाल धीरे से अपना हाथ, जो कि पायल के हाथ से थोड़ी दूरी पर था, धीरे से सरकाकर पायल की उंगलियों पर रखता है। ऐसा नहीं था कि इससे पहले कुणाल ने उसे कभी छुआ नहीं था, पर आज जैसा एहसास उसे इससे पहले कभी नहीं हुआ था। वो अपना हाथ पीछे कर लेती है और उठकर खड़ी हो जाती है। कुणाल, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, तुम्हें आराम की ज़रूरत है, मैं बाद में आती हूँ।
वो ये कहकर वार्ड से निकल जाती है और कुणाल उसे जाते हुए देखता है। ऐसे ही पंद्रह दिन बीत जाते हैं। निशा ऑफ़िस की वजह से ज़्यादा देर के लिए हॉस्पिटल में नहीं रह पाती थी। कुणाल का पूरा ध्यान पायल ही रख रही थी। कुणाल अक्सर बस उसे देखा करता था। ना जाने उसे क्या हो गया था।
मिसेस मल्होत्रा, अब मिस्टर कुणाल ठीक है। हम उन्हें आज शाम को डिस्चार्ज कर रहे हैं।
Thank you doctor.
आप लोगों को उनका पूरा ध्यान रखना होगा। मिस्टर कुणाल ठीक तो हो गए हैं, पर अभी भी बहुत कमज़ोर हैं। पूरी तरह से रिकवर होने के लिए उन्हें बहुत केयर की ज़रूरत है।
आप फ़िक्र मत करिए डॉक्टर, मैं उनका पूरा ध्यान रखूँगी।
ओके।
शाम तक कुणाल को डिस्चार्ज मिल जाता है और वो पायल और हेमंत के साथ घर आ जाता है। निशा घर पर ही उसका इंतज़ार कर रही थी। आ गए तुम लोग? वो कुणाल की आरती करती है और उसे गले लगा लेती है। तुमने तो हमें डरा ही दिया था।
मैं ठीक हूँ, मॉम।
तुम रूम में जाकर आराम करो। पायल, कुणाल को कमरे में ले जाओ। जी। पायल कुणाल को कमरे में ले जाती है और सहारा देकर उसे बेड पर लेटाती है। वो वहाँ से जाने लगती है कि कुणाल उसका हाथ पकड़ लेता है।
कहाँ जा रही हो?
वो तुम्हारे लिए जूस और कुछ खाने के लिए लाने।
थोड़ी देर बैठो ना मेरे पास, प्लीज़।
पायल उसकी तरफ़ देखती है और संकोच से उसके बगल में बैठ जाती है।
मैं तुमसे कुछ कहना चाहता था।
हाँ कहो।
Thank you.
Thank you, पर किस लिए?
तुम जो मेरे लिए इतना सब कुछ कर रही हो इसके लिए, अगर आज मैं ठीक होकर वापस घर आ गया हूँ तो वो बस तुम्हारी हिम्मत और प्रार्थना की वजह से है।
पायल मन में सोचती है, सही कहा तुमने, प्रार्थना तो मैंने बहुत की थी तुम्हारे ज़िंदा रहने की, पर उसकी वजह प्यार नहीं है।
अरे कहाँ खो गई?
पायल होश में आते हुए, नहीं नहीं, कहीं नहीं, तुम आराम करो, तब तक मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लाती हूँ, उसके बाद दवाई भी तो लेनी है। ये कहकर पायल वहाँ से चली जाती है और कुणाल एक मुस्कान के साथ उसे जाते हुए देखता है। दो दिन बीत जाते हैं। एक दिन निशा कुणाल से मिलने उसके कमरे में आती है। हेमंत पहले से ही कुणाल के पास बैठे थे। कैसे हो बेटा? अब तुम्हारी तबीयत कैसी है?
पहले से बेहतर है, पर आपको क्या हुआ मॉम? आप बहुत थकी हुई लग रही हैं।
कुछ नहीं बेटा, तुम ऑफ़िस में नहीं हो ना, इस वजह से सारा वर्क प्रेशर मेरे ऊपर आ गया है, तभी काफ़ी थकान हो जाती है। पर तुम टेंशन मत लो, सब मैनेज हो जाएगा।
I am sorry mom, मेरी वजह से आप इतना परेशान हो रही हैं।
कैसी बात कर रहे हो बेटा? तभी पायल वहाँ आती है। अगर आप लोग को बुरा ना लगे तो क्या मैं कुछ कह सकती हूँ?
बोलो ना।
मॉम, कुणाल को पूरी तरह से रिकवर होने के लिए ऑफ़िस ज्वाइन करने में अभी टाइम लगेगा। आपके ऊपर भी वर्क प्रेशर बहुत हो गया है, जिससे आपकी हेल्थ भी इफ़ेक्ट हो रही है। तो मैं सोच रही हूँ कि क्यों ना तब तक पापा ऑफ़िस के कामों में आपकी हेल्प कर दें। वो पहले भी तो ऑफ़िस जाया करते थे। हेमंत हैरानी से उसकी तरफ़ देखने लगते हैं। उसकी ज़रूरत नहीं है, मैं मैनेज कर लूँगी। मुझे पता है आप मैनेज कर लेंगी, पर इससे आपकी हेल्थ पर भी तो असर पड़ रहा है। एक बार कुणाल ठीक हो जाए, फिर तो वो दोबारा से ऑफ़िस ज्वाइन कर ही लेंगे। पर
मॉम, मुझे लगता है पायल सही कह रही है। डैड के ऑफ़िस आने से आपको थोड़ा रेस्ट मिल जाएगा।
निशा के पास कोई रास्ता नहीं बचता और उसे उन दोनों की बात माननी पड़ती है। ठीक है।
उसकी बात सुनकर सब खुश हो जाते हैं। हेमंत इशारों से पायल को thank you बोलते हैं। पायल मुस्कुरा देती है। रात में पायल किचन में खाना बना रही होती है कि तभी वहाँ निशा आती है। अरे मॉम, आप यहाँ? कुछ चाहिए था आपको? नहीं, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है पायल। कहिए। आजकल मैं देख रही हूँ कि तुम इस घर के हर मामले में बोलती हो। बात क्या है मॉम? पायल, तुम जैसी थी हमें वैसे ही पसंद हो। इस घर में तुम्हें किसी चीज की कमी नहीं है, ना पैसों की और ना प्यार की। तो तुम उसी में खुश रहो ना। कौन क्या करेगा और क्या नहीं करेगा तुम्हें इस बात से मतलब नहीं होना चाहिए। इस घर की बहुएं घर के और ऑफिस के फैसलों में नहीं बोलती हैं। I hope I am clear. ये बोलकर निशा वहां से चली जाती है। पायल मुस्कुराते हुए गुस्से से बोलती है, वो वक्त गया मॉम जब इस घर की बहुएं घर और ऑफिस के मामलों में नहीं बोलती थी। अब तो वो बोलेंगी भी और ऑफिस भी जाएंगी और आप कुछ नहीं कर पाएंगी। उसके चेहरे पर एक जीत की मुस्कान थी। पायल कुणाल के लिए खाना लेकर जाती है और उसे अपने हाथों से खिलाने लगती है। कुणाल बस उसे प्यार से देखे जा रहा था। वो धीरे से उसके करीब आने की कोशिश करता है और पायल मुस्कुराते हुए अपना मुंह घुमा लेती है और उठकर खड़ी हो जाती है। मैं मैं पानी लेकर आती हूँ, जग में पानी खत्म हो गया है। वो तेज कदमों से कमरे से बाहर चली जाती है।
अरे पायल रुको तो।
पर पायल नहीं रुकती और वहां से चली जाती है और किचन में आ जाती है। पायल की सांस फूल रही थी। वो अपनी आंखें बंद कर लेती है और तेज तेज सांसें लेने लगती है। पायल खुद से कहती है, ये क्या हो रहा है मुझे? ये पहली बार तो नहीं है जब कुणाल ने मुझे छुआ है। हमारे बीच पति पत्नी वाला ही रिश्ता है। इस घर में आने से पहले मैं इन सब चीजों के लिए तैयार होकर आई थी और अब तक सब बर्दाश्त भी कर रही थी, पर एक्सीडेंट के बाद से कुणाल के भाव मुझे अलग से क्यों लगते हैं? वो मुझे सिर्फ इस्तेमाल करने की चीज समझकर छूता था, तब मुझे डर नहीं लगा। मैंने सब सहा, पर इस छुअन में मुझे क्यों डर लग रहा है? वो वहां थोड़ी देर ऐसे ही आंख बंद करके खड़ी रहती है। वो थोड़ी देर में कमरे में आती है। कुणाल सो चुका था। वो भी उसके बगल में आकर लेट जाती है, पर नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। अगले हेमंत ऑफिस जाने के लिए तैयार होकर घर के बाहर मंदिर में भगवान के आगे हाथ जोड़ रहे थे कि तभी वहां पायल पूजा की थाली लेकर आती है। पापा, wish you all the best.
Thank you बेटा, आज का दिन सिर्फ तुम्हारी वजह से आया है। अगर तुम ना कहती तो शायद ये दिन कभी ना आता।
दिन चाहे किसी की भी वजह से आया हो, बस मैं ये चाहती हूँ कि आप अपनी काबिलियत उन लोगों के सामने लाएं जो सोचते हैं कि आप कुछ नहीं कर सकते। मुझे यकीन है कि ऐसा जरूर होगा। ये कहकर पायल हेमंत के माथे पर टीका लगाती है।
खुश रहो बेटा।
ये कहकर वो वहां से चले जाते हैं। पायल भगवान के सामने हाथ जोड़ती है और कहती है, भगवान, पापा को उनके हिस्से का हक और सम्मान दिलाने में मेरी मदद करिएगा।
आखिर कौन है पायल और कैसी है? अच्छी है, बुरी है, भोली है, तेज है? कुछ कहा नहीं जा सकता। कभी इतना अच्छा करती है कि अच्छी लगती है तो अगले ही पल उसके भाव बदल जाते हैं। ऐसा क्या राज है जिस वजह से पायल ऐसी है और क्या संबंध है उसका मल्होत्रा परिवार से? हेमंत बहुत सालों बाद ऑफिस गए थे। वो अपना ऑफिस देखकर थोड़े भावुक हो जाते हैं। ऑफिस के पुराने एम्प्लॉइज उनसे आकर मिल रहे थे।
सर, इतने सालों बाद आपको ऑफिस में देखकर बहुत अच्छा लग रहा है। हाँ सर, ऐसा लग रहा है मानो पुराने दिन वापस आ गए हो।
हेमंत उन सब की बात सुनकर मुस्कुरा देते हैं। निशा भी वहां खड़ी सब कुछ सुन रही थी। अगर आप सबने वेलकम कर लिया हो तो क्या आप लोग वापस से अपना काम करेंगे?
जी जी मैम।
सारे एम्प्लॉइज वहां से चले जाते हैं। हेमंत निशा की तरफ देखने लगते हैं। निशा बिना कुछ जवाब दिए वहां से अपने केबिन में चली जाती है। हेमंत भी अपने केबिन की तरफ जाते हैं। वो अपने केबिन में जब पहुंचते हैं तो उस कमरे का इंटीरियर पूरा बदल चुका था। हेमंत खुद से कहते हैं,
इतने सालों में कितना कुछ बदल गया, यहाँ तक कि इस कैबिन की रूह भी, इसमें वो खुशबू नहीं है जो पहले हुआ करती थी। खैर, दोबारा से यहाँ आ पाया हूँ, इस वक्त वही बहुत है।
तभी पीछे से एक आवाज आती है, आप यहाँ आ तो गए हैं, पर ये मत सोचिएगा कि ये सब हमेशा के लिए रहेगा। आप तब तक ही यहाँ हैं जब तक कि कुणाल ठीक नहीं हो जाता।
ये तो वक्त ही बताएगा निशा। मैंने तो इस दिन की भी उम्मीद छोड़ दी थी, पर ये आ गया है और इसने मेरे मन में एक नई उम्मीद जगा दी है।
कोई फायदा नहीं है उम्मीदें रखने से, क्योंकि वो तो टूटेंगी ही। हेमंत बस उसे देखे जा रहा था। इतने सालों से तो कभी इतने गौर से देखा नहीं मुझे, आज ऐसे क्यों देख रहे हो?
देख नहीं रहा हूं, पहचानने की कोशिश कर रहा हूं कि आखिर कौन हो तुम, क्योंकि जिससे मैंने प्यार करके शादी की थी वो ऐसी बिल्कुल नहीं थी। उसे तो सिर्फ प्यार बांटना और इज्जत करना आता था, जो मुझे मुझसे ज्यादा समझती थी। पता नहीं तुम कब ऐसी हो गई, क्यों बदल गई तुम?
मैं बदल गई? इसका बुरा लग रहा है। You know what, मुझे ना इन सब बातों में कोई इंटरेस्ट नहीं है। और हाँ, आपको किसी भी प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व होने की कोई जरूरत नहीं है, मैं सब संभाल लूंगी।
तो मैं यहाँ ऑफिस में क्या करूंगा?
निशा उसके थोड़ा पास आकर बोलती है, वही करिए जो घर में करते हैं, खाइए पीजिए और आराम कीजिए। इससे ज्यादा किसी भी चीज में आपको पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। ये कहकर वो वहां से चली जाती है। हेमंत बस उसे जाता हुआ देखता है। निशा गुस्से में आकर अपनी चेयर पर बैठ जाती है। न जाने कब वो गुस्सा आंसू बनकर उसकी आंखों से छलकने लगा, उसे खुद पता नहीं चला। दूसरी तरफ पायल अपने कमरे में शीशे के सामने खड़ी होकर तैयार हो रही थी कि तभी उसकी नजर बेड पर लेटे कुणाल पर जाती है जो उसे देख रहा था। ऐसे क्या देख रहे हो?
तुम्हें
तुम ऐसे कह रहे हो जैसे पहली बार देखा हो मुझे।
शायद हाँ।
पायल सवाल या नजरों से उसकी तरफ देखती है।
उसमें फर्क महसूस कर रहा हूँ। उस दिन की नजर शायद सिर्फ तुम्हारी ऊपरी खूबसूरती को देख पाई थी, पर आज
पर आज आज क्या?
आज मन की खूबसूरती के आगे शरीर की खूबसूरती दिख ही नहीं रही। इन कुछ दिनों में मैंने तुम्हारा एक नया रूप देखा है पायल। इस थोड़ी सी सख्त और शांत लड़की के पीछे एक बहुत मासूम लड़की छिपी हुई है। पर पता नहीं क्या तुम्हें तुम्हारे उस रूप से दूर कर रहा है। न जाने किस चीज़ ने तुम्हें रोक रखा है।
पायल हैरानी से कुणाल की तरफ़ देखने लगती है। मानो किसी ने उसका वो रूप देख लिया हो जिसे वो आज तक सबसे छुपा कर रखती आई है। वो अचानक से अपने ख्यालों से बाहर आती है और खुद को संभालती है। ये सब तुम क्या बोले जा रही हो कुणाल? तुम आराम करो, मैं तुम्हारे लिए जूस लेकर आती हूँ। पायल किचन में चली जाती है और कुणाल की बातों के बारे में सोचने लगती है। उसे बहुत पसीना आ रहा था। वो अपनी साड़ी से पसीना पोंछती है। पायल खुद से कहती है, नहीं पायल, तुझे इन सब बातों में नहीं पड़ना है। बस जो तेरा मकसद है तुझे बस वही याद रखना है। हाँ पायल, संभाल खुद को। ये सब सोचकर पायल एक गहरी सांस लेती है और जूस लेकर कुणाल के पास चली जाती है। दूसरी तरफ़ ऑफ़िस में निशा हेमंत को किसी भी प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व नहीं कर रही थी। यूँ ही एक हफ़्ता बीत जाता है। एक दिन हेमंत और निशा घर आते हैं। हेमंत के चेहरे पर काफ़ी उदासी थी जो पायल ने पढ़ ली थी। रात के खाने के बाद हेमंत गार्डन में खड़े हुए फूलों को देख रहे थे, तभी वहाँ पायल आती है। क्या बात है पापा, आप उदास हैं?
नहीं बेटा, ऐसी कोई बात नहीं है।
बेटी भी कहते हैं और बात भी छुपा रही हैं। प्लीज़ बताइए, ऑफ़िस के किसी काम की टेंशन है क्या? हेमंत की दुखी भरी मुस्कान के साथ कहता है।
ऑफ़िस के काम की टेंशन तो तब होगी ना, जब ऑफ़िस में कोई काम होगा।
क्या मतलब? मैं समझी नहीं। हेमंत पायल को सारी बात बताते हैं कि कैसे निशा उसे ऑफ़िस के किसी भी काम में इन्वॉल्व नहीं करती।
एक प्रोजेक्ट आया है, जिसे कुणाल हैंडल कर रहा था। उन क्लाइंट से हमारी कंपनी के बहुत पुराने रिलेशन है। मैं उस प्रोजेक्ट पर काम करना चाहता हूँ, पर निशा कभी ऐसा नहीं होने देगी।
पायल कुछ सोचकर बोलती है, ये प्रोजेक्ट आप ही करेंगे पापा, अब आप सब कुछ मुझ पर छोड़ दीजिए।
पर
डोंट वरी पापा, मैं सब संभाल लूँगी। ये कहकर पायल गार्डन से अपने रूम में आ जाती है। कुणाल एक मैगजीन पढ़ रहा था। पायल अपनी ही सोच में गुम थी।
क्या हुआ पायल?
पायल उसके पास आकर बैठ जाती है। अगर मैं तुमसे कुछ मांगू तो मना तो नहीं करोगे?
मांग कर तो देखो।
तुम किसी मिस्टर सिंघानिया वाले प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे?
हाँ वो हमारी कंपनी की बहुत बड़ी डील है। अभी मैं इस हालत में हूँ तो मॉम हैंडल कर रही है। पर तुम्हें कैसे पता?
क्या ये डील पापा हैंडल कर सकते हैं?
ओह तो सिफारिश लगवाई है उन्होंने तुमसे।
नहीं कुणाल, उन्होंने मुझसे तुमसे कुछ भी कहने को नहीं कहा, मैं खुद ही कह रही हूँ।
देखो पायल, इस वक्त मॉम पूरा ऑफ़िस देख रही हैं। उन्हें जो सही लगेगा वो करेंगी। मैं क्यों बीच में पड़ूं?
अगर तुम्हारे करियर की स्टार्ट कोई तुम्हारे साथ ऐसा ही करता तो क्या आज तुम इतने सक्सेसफुल बिजनेसमैन बन पाते? कुणाल उसकी तरफ़ देखने लगता है। क्या हुआ? जवाब नहीं दिया तुमने? पापा इससे पहले बिज़नेस संभाल चुके हैं। अगर वो किसी प्रोजेक्ट पर काम करना चाह रहे हैं तो इसमें गलत क्या है? मुझे जो कहना था मैंने कह दिया।
आगे तुम्हारी मर्ज़ी। वो ये कहकर लेट जाती है और अपनी आँखें बंद कर लेती है। अगले दिन ऑफ़िस में कुणाल अपने मैनेजर को फ़ोन करता है और प्रोजेक्ट की सारी डिटेल्स हेमंत से शेयर करने को कहता है। कुणाल का मैनेजर हेमंत के केबिन में बैठकर डिटेल डिस्कस कर रहा था। निशा की नज़र उन दोनों पर पड़ती है और वो केबिन में आती है। मिस्टर सिंह मिस्टर सिंह, आप यहाँ क्या कर रहे हैं?
मैम, कुणाल सर का फ़ोन आया था। उन्होंने कहा कि हेमंत सर के साथ मिस्टर सिंघानिया वाले प्रोजेक्ट की सारी डिटेल्स डिस्कस कर लूँ। अब से ये प्रोजेक्ट हेमंत सर ही देखेंगे।
व्हाट वो खुद को संभालती है और वहाँ से चली जाती है। वो तुरंत कुणाल को फ़ोन मिलाती है। ये सब क्या है बेटा? तुमने सिंघानिया वाली डील अपने डैड को हैंडल करने के लिए दे दी?
मॉम, मुझे यही सही लगा। और वैसे भी डैड ने ऑफ़िस आपका वर्कलोड कम करने के लिए ही ज्वाइन किया है ना, तो इसमें गलत क्या है? मुझे और पायल हम दोनों को ऐसा लगता है कि हमें डैड को एक मौका देना चाहिए।
पायल? वो खुद को संभालते हुए बोलती है, अब जब तुमने डिसाइड कर ही लिया है तो मैं क्या कर सकती हूँ? वो फ़ोन काट देती है। ये सब कुछ पायल की वजह से हो रहा है। आजकल पायल कुछ ज़्यादा ही उछलने लगी है। इसे ज़मीन पर लाना होगा। शाम को निशा और हेमंत घर लौट कर आते हैं। पायल अपने कमरे में कुणाल को चाय दे रही थी कि तभी वहाँ निशा आती है। कुणाल, अब तुम्हारी तबीयत कैसी है बेटा?
पहले से बेटर है।
ग्रेट। निशा पायल की तरफ़ देखती है और कहती है, पायल जरा बाहर आना, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। जी। पायल निशा के साथ कमरे से बाहर आती है। कहिए मॉम, क्या बात करनी थी आपको? आखिर तुम चाहती क्या हो पायल? क्या कहना चाहती हैं आप? मैं तो मैंने तुम्हें पहले भी समझाया था कि इस घर के मामलों में तुम्हें बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद भी तुम अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रही। पर मैंने किया क्या है? कुणाल को हेमंत को प्रोजेक्ट देने की बात किसने कही? पर इससे मैंने ऐसा क्या कर दिया जो आप इतनी गुस्सा हो रही हैं? ये घर, ये बिज़नेस पापा का भी तो है। अगर वो कोई प्रोजेक्ट हैंडल कर रही हैं तो इसमें परेशानी की क्या बात है? वो बहुत दिनों से ऑफ़िस के काम के टच में नहीं है। तो क्या हुआ? अब तो वो दोबारा ऑफ़िस जाने लगे हैं तो टच में भी बहुत जल्दी आ जाएँगे। कुणाल के वापस आते ही उनका काम खत्म। ये आप कैसे कह सकती हैं? अगर वो उसके बाद भी ऑफ़िस आते रहे तो? ऐसे कभी नहीं होगा। वैसे तुम क्यों इस बात में इतना इंटरेस्ट ले रही हो? क्योंकि मेरा भी घर है और इस घर के हर फैसले पर मेरा भी उतना ही हक है जितना बाकी लोगों का। ओ वाह जिसके मुँह से आज तक कभी आवाज़ नहीं निकली, आज वो इतनी बड़ी बात बोल गई। लेकिन एक बात तुम कान खोलकर सुन लो, इस घर और ऑफ़िस के फैसले आज तक मैं लेती आई हूँ और आगे भी मैं ही लेती रहूँगी, समझी? ये कहकर निशा वहाँ से चली जाती है। पायल मुस्कुराते हुए उन्हें जाते हुए देखती है। ये तो वक्त ही बताएगा कि इस घर और ऑफ़िस के फैसले आगे चलकर कौन लेता है। पायल वापस से कमरे में आ जाती है।
क्या बात करनी थी मॉम को तुमसे?
कुछ नहीं, बस तुम्हारी हेल्थ के बारे में पूछ रही थी। चलो अब तुम ज़्यादा स्ट्रेस मत लो, आराम करो।
बोर हो गया हूँ लेटे लेटे, पता नहीं कब सही होऊँगा।
ये कहकर वो लेट जाता है और सो जाता है। अगले दिन से हेमंत प्रोजेक्ट की सारी ज़िम्मेदारी संभाल लेते हैं और खुद प्रेजेंटेशन तैयार करते हैं। वो क्लाइंट्स के सामने इतनी अच्छी प्रेजेंटेशन देते हैं कि डील साइन हो जाती है। वो ये बात फ़ोन करके पायल को बताते हैं। मैं आपके लिए बहुत खुश हूँ पापा।
ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है बेटा।
नहीं पापा, ये सब आपकी मेहनत का नतीजा है। चलिए अब आप जल्दी से घर आइए, तब तक मैं ये बात कुणाल को बता देती हूँ।
ठीक है।
वो दोनों फ़ोन रख देते हैं और पायल कुणाल के पास कमरे में आती है। कुणाल, मिस्टर सिंघानिया वाली डील हो गई है।
What that's a great news
ये सब पापा की वजह से हुआ है। उन्होंने खुद प्रेजेंटेशन तैयार करके उसके प्रेजेंट किया, तभी हमारी कंपनी को ये प्रोजेक्ट मिल पाया है। अब तो मानते हो ना कि पापा में काबिलियत है। शाम को हेमंत और निशा घर आते हैं। वो कुणाल से मिलने उसके कमरे में जाते हैं।
डैड थैंक यू आपकी वजह से हमें ये डील मिल पाई। आई थिंक कि अब आपको ऑफ़िस ज्वाइन कर लेना चाहिए।
ये तुम?
क्यों नहीं मॉम? डैड जब इतने अच्छे से काम करते हैं तो क्यों नहीं? I am surprised कि मुझे ये बात इतनी देर से पता चली। आपको पता थी मॉम?
निशा कुणाल की तरफ़ देखने लगती है और हेमंत निशा को।
नहीं बेटा, इन्हें कुछ नहीं पता था। एनीवेज डैड मैं आपको कुछ देना चाहता हूँ। प्लीज़ मना मत करिएगा। आप जो चाहो मैं कोशिश करूँगा पूरी करने की। ये कैसी बातें कर रहे हो बेटा? माँ बाप बच्चों से कुछ लेते नहीं है, बस देते हैं। प्लीज़ डैड मना मत करिए।
हेमंत कुछ सोचकर बोलते हैं।
मुझे मेरे कैबिन का इंटीरियर अच्छा नहीं लगता। तो ठीक है, हम कल ही इंटीरियर डेकोरेटर को बुलाकर उसे आपकी पसंद का करवा देंगे। उसकी ज़रूरत नहीं है, मैंने सोच लिया है कि मुझे अपना कैबिन किससे ठीक कराना है। कौन? पायल।
उसकी बात सुनकर सब चौंक जाते हैं। आखिर कौन कौन से, किस किस के मन में कितने राज दफन हैं? हर रिश्ता अपने आप में उलझा हुआ है। हेमंत के मुँह से पायल का नाम सुनकर सब चौंक जाते हैं। पायल भी हैरानी से उनकी तरफ़ देखने लगती है। ये क्या बोल रहे हैं आप?
इसमें गलत क्या है निशा? हर इंसान को अपने सपने पूरे करने का हक होता है।
आप जानते हैं ना कि इस घर की बहुएँ काम नहीं करती, फिर भी ऐसी बात बोल रहे हैं। और किस चीज़ की कमी है पायल को?
सपने अधूरे रह जाने की।
हेमंत कुणाल की तरफ़ देखते हैं और बोलते हैं।
ज़रूरी नहीं है कि जैसा हम सोचें सबके सपने वैसे ही हों। जैसे तुम सपने देखते हो, वैसे ही दूसरों को भी सपने देखने का पूरा हक है।
कुणाल पायल की तरफ़ देखता है जो उन सबकी बातें सुन रही थी।
पायल, तुम क्या चाहती हो?
मुझे हमेशा से आर्किटेक्चर और इंटीरियर डिज़ाइनिंग का शौक था।
अगर तुम ये करना चाहती हो तो मैं तुम्हारे साथ हूँ।
कुणाल?
हाँ मॉम, अगर पायल ये करना चाहती है तो मैं उसका मन नहीं मार सकता। वो हमारे लिए कितना कुछ करती है। अगर बदले में हम उसके लिए कुछ कर दें तो क्या प्रॉब्लम है?
हम्म, सही बात है। वैसे एक बात कहूँ, तुम बहुत बदल गए हो कुणाल। निशा आँखों में आँसू लिए वहाँ से जाने लगती है, पर निशा उसके बाद बिना सुने वहाँ से चली जाती है।
मॉम! तुम टेंशन मत लो, मैं बात करूँगा उससे।
कुणाल हाँ में सिर हिलाता है। हेमंत भी वहाँ से चले जाते हैं। पायल भी जाने लगती है कि कुणाल उससे पूछता है,
वैसे तुमने कभी बताया नहीं कि तुम्हें इंटीरियर डिज़ाइनिंग और आर्किटेक्चर में इंटरेस्ट है।
क्योंकि तुमने कभी पूछा ही नहीं और ना ही कभी जानना चाहा। तुमने तो शादी से पहले ही कह दिया था कि शादी के बाद मेरी दुनिया सिर्फ़ तुमसे और तुम्हारे परिवार से होगी। अगर कोई और चीज़ हो तो मैं उसे वहीं छोड़कर आऊँ। ये कहकर पायल वहाँ से चली जाती है। कुणाल के कानों में उसके शब्द गूंजने लगते हैं। वो खुद को थोड़ा सा शर्मिंदा महसूस करता है। दूसरी तरफ़ निशा अपने कमरे के बेड पर बैठी रो रही थी कि तभी वहाँ हेमंत आते हैं। कि जो भी चालें आप चल रहे हो ना, मैं आपको आपके मकसद में कभी कामयाब नहीं होने दूँगी।
ये क्या बोले जा रही हो तुम? मकसद, चाल, दिमाग तो ठीक है ना तुम्हारा?
बनिए मत, मैं आपको बहुत अच्छे से जानती हूँ, आज से नहीं बल्कि पिछले तीस सालों से।
अच्छा जानती हो तुम मुझे। काश ये सच होता। खैर, हमारी छोड़ो। मैं तुम्हें अपनी बहू के साथ वो नहीं करने दूँगा जो तुमने मेरे और
हेमंत चुप हो जाते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। निशा उन्हें जाते हुए बस देखती रह जाती है। पायल सोफे पर बैठी कुछ सोच रही थी कि तभी वहाँ हेमंत आते हैं।
पायल, क्या हुआ बेटा?
पायल अपनी सोच से बाहर आती हुई कहती है न, नहीं कुछ नहीं पापा वैसे थैंक यू आज आप जिस तरह से मेरे लिए खड़े हुए।
तुम भी मेरे लिए खड़ी हुई थी ना, एक बेटी की तरह। तो क्या मैं तुम्हारे लिए एक पिता की हैसियत से खड़ा नहीं हो सकता?
पायल की आँखों में आँसू आ जाते हैं। पिता? अचानक से उसे कुछ याद आ जाता है और उसके चेहरे की हँसी गायब हो जाती है। आ, पापा मैं आती हूँ अभी कुछ काम याद आ गया। वो ये कहकर वहाँ से जल्दी से चली जाती है और कमरे में आ जाती है। कुणाल सो चुका था वो उसके पास आकर खड़ी हो जाती है। ना जाने मुझे कब तक ये सब करना होगा। बेचारे पापा उनका भी दिल दुखाना होगा। वो रोने लगती है। थोड़ी देर यूँ ही रोने के बाद वो अपने आँसू पोंछती है और कहती है, नहीं, मैं कमज़ोर नहीं पड़ सकती, किसी भी कारण से नहीं। जिस मौके की मुझे इतने दिन से तलाश थी वो खुद ब खुद मेरे पास आ गया है। मैं जज्बाती होकर उसे ऐसे नहीं गवा सकती। मुझे हिम्मत रखनी होगी। हाँ यही सही है। ऐसे ही एक हफ़्ता गुजर जाता है। कुणाल की हालत में काफ़ी सुधार था। अब वो छड़ी की मदद से चलने लग गया था, पर अभी ऑफ़िस ज्वाइन नहीं किया था। हेमंत, निशा और कुणाल डाइनिंग टेबल पर बैठकर ब्रेकफास्ट कर रहे थे कि तभी वहाँ पायल तैयार होकर आती है। निशा उसे ऐसे देखकर कहती है, अरे पायल, कहीं जा रही हो तुम? मॉम, आज से मैं ऑफ़िस ज्वाइन कर रही हूँ। आज से? तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना? कुणाल अभी पूरी तरह से ठीक नहीं हुआ है। अगर तुम ऑफ़िस जाओगी तो उसका ख्याल कौन रखेगा? इससे पहले पायल कुछ बोल पाती कि तभी कुणाल आता है।
मॉम, मैंने ही पायल को कहा था आज से ऑफ़िस ज्वाइन करने के लिए।
तुमने?
हाँ अब मैं ठीक हूँ और अपना ध्यान रख सकता हूँ। अगर फिर भी किसी चीज़ की ज़रूरत होगी तो मैं मेड से कह दूँगा।
अब जब तुमने डिसाइड कर ही लिया है तो मैं कह भी क्या सकती हूँ? वो गुस्से से उठकर ऑफ़िस के लिए निकल जाती है।
ऑल दी बेस्ट पायल, तुम यहीं रुको, मैं बैग लेकर आता हूँ, फिर हम साथ में चलेंगे।
जी। ये कहकर हेमंत अपने कमरे में चले जाते हैं। अब वहाँ सिर्फ़ कुणाल और पायल थे।
पायल, एक मिनट मेरे साथ चलो।
कहा?
अरे चलो तो।
वो उसका हाथ पकड़कर घर के मंदिर में ले जाता है। तुम मुझे यहाँ क्यों लाए हो?
कुणाल माता रानी के सामने रखी पूजा की थाली उठाता है और पायल के टीका लगाता है। पायल ये सब देखकर हैरान हो जाती है और परेशान भी। वो अचानक ही पूछ देती है, तुम ये सब क्यों कर रही हो कुणाल?
क्या? अच्छा ये, वो जब कोई नए काम की शुरुआत के लिए जाता है तो भगवान का आशीर्वाद लेकर उसे टीका लगाया जाता है ना।
तुम मेरे लिए ये सब क्यों कर रही हो?
तुम्हारे लिए नहीं करूँगा तो किसके लिए करूँगा? वैसे तुम सही कह रही हो, मैं खुद सरप्राइज़ हूँ कि मैं ये सब कर रहा हूँ। आई I mean mean, मैंने कभी सोचा नहीं था कि किसी के लिए ये सब करूँगा, पर शायद तुमसे प्यार ही इतना हो गया है कि सब अपने आप ही होता जा रहा है।
पायल की आँखों में आँसू और गुस्सा दोनों था। वो मन में सोचती है, मैं तुम्हारी हर चाल समझती हूँ कुणाल मल्होत्रा। तुम जैसा इंसान कभी नहीं सुधर सकता। मैं तुम्हारी इन मीठी मीठी बातों में नहीं आने वाली।
अरे कहाँ खो गई?
नहीं नहीं, कहीं नहीं। मैं चलती हूँ, पापा वेट कर रहे होंगे। ये कहकर कुणाल और पायल दोनों ड्राइंग रूम में आ जाते हैं, जहाँ हेमंत पहले से खड़े हुए थे।
चले।
हाँ। हेमंत और पायल ऑफ़िस के लिए निकल जाते हैं, जहाँ कुणाल उन्हें जाते हुए देखता है। उसके चेहरे पर एक मुस्कान थी। हेमंत और पायल ऑफ़िस पहुँचते हैं।
पायल तुम कुणाल के कैबिन में चली जाओ।
ओके। वो जाने लगती है कि तभी तक निशा अपने केबिन से बाहर आ जाती है, पर वो कुणाल का केबिन है।
और पायल कुणाल की कौन है?
निशा उसे देखने लगती है।
पत्नी तो उसका पूरा हक बनता है अपने पति के कैबिन में बैठने का। पायल जाओ बेटा।
पायल हाँ में सिर हिलाती है और वहाँ से चली जाती है। निशा और हेमंत भी एक दूसरे की तरफ़ देखते हैं और अपने अपने केबिन में चले जाते हैं। पायल कुणाल के केबिन में पहुँचती है। वहीं दीवार पर कुणाल की एक बड़ी सी तस्वीर लगी हुई थी। पायल उसके सामने जाकर खड़ी हो जाती है। आज मैं बहुत खुश हूँ। पता है क्यों? क्योंकि आज मैं तुम्हारी इस कुर्सी पर बैठूँगी। वो जाकर कुणाल की चेयर पर बैठ जाती है। वाह, काफ़ी अच्छी है ये कुर्सी। कितनी आरामदायक। कहीं ऐसा ना हो कि जब तक तुम वापस आओ, मुझे इसकी आदत लग चुकी हो। <laughs> वो हंसने लगती है और अचानक से शांत हो जाती है। उसके चेहरे पर बेइंतहा गुस्सा था। अब देखना कुणाल मल्होत्रा, मैं कैसे तुम्हें बर्बाद करती हूँ। दुनिया की कोई ताकत मुझे ऐसा करने से रोक नहीं पाएगी। तभी पायल को अपना चेहरा कांच की टेबल में दिखता है। उसके चेहरे पर टीका लगा हुआ था। उसे याद आता है कि कैसे कुणाल ने उसे टीका लगाकर ऑफ़िस भेजा था। वो अपनी ही सोच में गुम थी कि तभी एक आवाज़ आती है। क्या हुआ पायल? पायल के सामने देखती है तो उसके सामने उसी की परछाई खड़ी हुई थी। पायल उसकी तरफ़ देखने लगती है। अभी तो तुम इतना कुछ बोल रही थी। टीका देखकर अचानक यूँ शांत क्यों हो गई? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। <laughs> किससे झूठ बोल रही हो पायल? मुझसे? अरे मैं तो तुम्हारा ही मन हूँ। तुम मान क्यों नहीं लेती कि कुणाल का यूँ तुम्हारे करीब आना तुम्हें उलझन में डाल देता है? तुम घबरा जाती हो। मैं? मैं घबरा जाती हूँ? मैं क्यों घबराऊँगी? बल्कि इससे तो मेरा काम और भी आसान हो जाएगा। सच में उसका दो पल का पास आना तो तुम्हें बेचैन कर जाता है। अगर उसे सच में तुमसे प्यार हो गया, तब तुम क्या करोगी पायल? प्यार? और उससे? कभी नहीं। उस जैसे इंसान सिर्फ़ लोगों को दुख पहुंचाना जानते हैं। प्यार करना इनके बस की बात नहीं है।
कभी कभी हालात इंसान को बदल देते हैं पायल। अगर सच में वो तुमसे प्यार करने लगा तब क्या करोगी तुम? पहली बात, मुझे तुम्हारी इस बकवास में कोई दिलचस्पी नहीं है। और दूसरी, अगर ऐसा कुछ हो भी गया तब भी मेरा मकसद नहीं बदलेगा। सुना तुमने? अब जाओ यहाँ से। वो गुस्से से अपनी आँखें बंद कर लेती है। जब वो आँखें खोलती है तो उसके सामने कोई नहीं था। वो अपना सर पकड़ लेती है। पायल ने बहुत मेहनत से अपना काम करना शुरू कर दिया था। उसने हेमंत से उसकी पसंद पूछी और उसी हिसाब से काम करने लगी। थोड़े दिनों के लिए हेमंत निशा के साथ उसके केबिन में शिफ्ट हो गए। लगभग पंद्रह दिन बाद पायल निशा और हेमंत के केबिन में आती है। पापा, आपका केबिन रेडी है, आप देख लीजिए चलकर।
इतनी जल्दी सब हो भी गया।
हाँ, अब चलिए। पायल निशा की तरफ़ देखती है। मॉम, आप भी चलिए प्लीज़। तुम लोग चलो, मैं आती हूँ। हेमंत और पायल केबिन में पहुँचते हैं। पायल ने केबिन बहुत अच्छे से डिज़ाइन किया था। एक तरफ़ उनका फैमिली पोर्ट्रेट था तो दूसरी तरफ़ दीवार पर पेंटिंग्स लगी हुई थी जो हेमंत ने खुद बनाई थी।
ये पेंटिंग्स
मैंने ही मंगवाई है घर से। मुझे पता है आपको इसका कितना लगाव है। ऑफ़िस आने के बाद से आप कोई और पेंटिंग नहीं बना पाए हैं, इसलिए मैंने सोचा इन्हें यहाँ ही ले आऊँ।
बहुत अच्छा किया।
हेमंत केबिन का वीडियो बनाकर कुणाल को भेजते हैं। वो भी बहुत खुश होता है।
आज पायल ने शादी के बाद पहली बार अपने मन का कुछ किया है। मुझे उसके लिए कुछ स्पेशल करना चाहिए। हाँ, यही सही रहेगा।
कुणाल किसी को फ़ोन करता है और कुछ सामान मंगवाता है। शाम को जब पायल घर आती है तो अपने रूम में जाने लगती है।
पायल, अ, मैंने तुम्हारे कपड़े गेस्ट रूम में रखे हैं, तुम वहाँ चेंज कर लो ना प्लीज़।
पर क्यों?
प्लीज़।
पायल को कुछ समझ नहीं आता और वो गेस्ट रूम में जाकर चेंज कर लेती है। थोड़ी देर में सब खाना खाकर अपने अपने कमरे में चले जाते हैं। पायल जब अपने कमरे में आती है तो हैरान रह जाती है। उसका पूरा कमरा फूलों से सजा हुआ था। सेंटर टेबल पर केक रखा हुआ था। वो ये सब देख रही थी कि तभी कुणाल आ जाता है और म्यूज़िक ऑन कर देता है। वो पायल को पीछे से हक कर लेता है। पायल बहुत घबरा जाती है और धीरे धीरे खुद को छुड़ाने की कोशिश करने लगती है। कोई इतना प्यार करे तो दिल खुद को कैसे रोक पाए, लेकिन पायल ये सब क्यों नहीं महसूस कर पा रही थी या करना नहीं चाहती थी। कुणाल पीछे से पायल को हक कर लेता है। ऐसा नहीं था कि ये पहली बार था, पर ना जाने क्यों पायल को बहुत अजीब लग रहा था। वो धीरे से खुद को छुड़ाने की कोशिश करने लगती है, पर कुणाल अपनी पकड़ और कस लेता है। पायल अपनी घबराहट को छुपाने की कोशिश करते हुए हल्का सा मुस्कुराते हुए बोलती है, कुणाल प्लीज़ छोड़ो ना, और आज ये सब।
तुम्हें कॉन्ग्रेचुलेट करने के लिए।
अ, वो तो तुम ऐसे भी कर सकते थे, ये सब करने की क्या ज़रूरत थी? वैसे भी तुम्हारी तबीयत अभी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई है। वो खुद को छुड़ाती है और उससे अलग होकर खड़ी हो जाती है। मैं मैं तुम्हारी दवाई बाहर भूल गई हूँ, अभी लेकर आती हूँ। वो जाने लगती है पर कुणाल उसका हाथ पकड़ लेता है।
मैंने दवाई खा ली है। वैसे तुम मुझसे ऐसे भाग क्यों रही हो?
वो उसके चेहरे पर हाथ रखता है और पास आने लगता है। नहीं, भाग नहीं रही, मैं तो बस। कुणाल उसके होठों पर उंगली रख देता है।
कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है। इतने वक्त से तुमसे अलग हूँ। मैं ही जानता हूँ कि कैसे हूँ। अब और नहीं रह सकता।
उसकी बात सुनकर पायल की आँखों में बेतहाशा गुस्सा भर जाता है। उसी गुस्से में उसकी आँखों से आँसू छलकने लगते हैं। तो पहले ही बता देती, उसके लिए इतनी मेहनत करने की क्या ज़रूरत थी? कुणाल कुछ कह पाता, उससे पहले ही पायल अपनी साड़ी का पल्ला नीचे गिरा देती है। कुणाल उसकी यह हरकत देखकर हैरान रह जाता है। इसलिए ये सब किया ना तो ये लो, कर लो अपनी इच्छा पूरी। कुणाल उसकी साड़ी का पल्ला फिर से उसके कंधे पर रख देता है।
ये तुम क्या कर रही हो पायल?
क्या कर रही हूँ उसे मतलब? जो तुम्हें चाहिए था वही दे रही थी।
अगर आज तुम्हारे सामने एक्सीडेंट से पहले वाला कुणाल खड़ा होता तो शायद उसे यही चाहिए होता, पर मुझे नहीं। पायल, आज जो हुआ उससे मैं एक बात तो समझ गया कि भले ही मैं रिश्ते में तुम्हारे सबसे करीब हूँ, पर तुम्हारे मन से बहुत दूर हूँ, बहुत दूर।
पायल हैरानी से उसकी तरफ़ देखने लगती है।
अगर पहले वाला कुणाल होता तो ना तो इस बात को समझता और ना ही उसे कोई फ़र्क पड़ता। इस हादसे ने मुझे यह एहसास दिला दिया कि ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं होता और ना ही उसे गरीबी अमीरी से कोई मतलब होता है। वो बिना कोई भेदभाव किए किसी भी पल हाथ से फिसल सकती है। जिनका साथ और भरोसा आपको फिर से नई ज़िंदगी दे दे, वही आपके अपने होते हैं।
पायल बस खामोशी से उसकी बात सुने जा रही थी और मन ही मन उसे बहुत उलझन सी महसूस हो रही थी, क्योंकि जिससे वो नफरत करती है वो तो बदल रहा था।
इस पूरे वक्त में मुझे एहसास हुआ कि मैंने तुम्हारे साथ ठीक नहीं किया। हमेशा यही सोचा कि जैसे मैं तुम्हें रख रहा हूँ, वैसे ही तुम जीना चाहती हो। तुम्हारी पसंद नापसंद का कभी ध्यान नहीं रखा। पर अब ऐसा नहीं होगा। मैं तुम्हारे मन में जगह बनाना चाहता हूँ, पायल। मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे दिल से अपनाओ। उसके लिए मैं हर कोशिश करूँगा और वादा करता हूँ कि जब तक ऐसा नहीं होगा, तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा, कभी नहीं।
पायल उसकी बातें सुनकर सन्न रह जाती है और कुणाल मुस्कुराते हुए कमरे से बाहर चला जाता है। उसके जाते ही पायल अपना सर पकड़ लेती है। ये सब क्या हो रहा है? भगवान, ये आप मेरी कैसी परीक्षा ले रही हैं? मुझे जल्दी से जल्दी वो करना होगा जो करने में यहाँ आई हूँ। अब और देर करना ठीक नहीं रहेगा। अगले दिन पायल सुबह जल्दी तैयार होकर घर से निकलने लगती है। घर के बाकी लोग सब नाश्ता कर रहे थे। अरे पायल, इतनी सुबह सुबह कहाँ जा रही हो? अभी तो ऑफ़िस का टाइम नहीं हुआ। वो मॉम, मुझे कुछ काम है, मैं सीधा ऑफ़िस ही पहुंचूँगी। काम? कैसा काम? वो
जाने दीजिए ना मॉम, होगा कोई काम। आप भी ना पूरी इंटेरोगेशन करने लगती हैं।
कुणाल की बात सुनकर निशा चुप हो जाती है। पायल वहाँ से चली जाती है। निशा मन में सोचती है, ये पायल बहुत बदली बदली सी लग रही है आजकल। ये पहली जैसी नहीं है, ज़रूर कुछ छुपा रही है। मुझे पता करना होगा। दूसरी तरफ़ पायल उसी घर में चली जाती है जहाँ वो अक्सर जाया करती थी। थोड़ी देर बाद वो वहाँ से ऑफ़िस चली जाती है। मैंने आपको एक फ़ोटो भेजी है। ये मेरी डॉटर इन लॉ है। आपको इस पर नज़र रखनी है। ये कहाँ जाती है, किससे मिलती है, सब कुछ। मुझे इसकी पूरी जानकारी चाहिए। फ़ोन की दूसरी तरफ़ से एक आदमी बोलता है,
मैडम आप चिंता मत कीजिए, आपका काम हो जाएगा।
ओके। निशा फ़ोन रख देती है। यूँ ही कुछ दिन बीत जाते हैं। कुणाल ने फिर से ऑफ़िस ज्वाइन कर लिया था। उसने पायल को एक अलग केबिन दे दिया था जिससे उसे कोई परेशानी ना हो। इतने दिनों में पायल ने भी ऑफ़िस में अपने पैर जमाने शुरू कर दिए थे। वैसे तो वो एक आर्किटेक्ट थी, पर न जाने कैसे ऑफ़िस के प्रोजेक्ट्स भी अच्छे से समझती थी। निशा को पायल का इस तरह से ऑफ़िस में इन्वॉल्व होते जाना बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा था, पर कुणाल बहुत खुश था। निशा कुणाल के केबिन में आती है।
अरे मॉम, आप कोई काम था क्या? मुझे बुला लेती।
काम नहीं था, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है।
कहिए।
तुम्हें हो क्या गया है कुणाल? कितना बदल गए हो तुम?
सही कहा आपने, बदल तो गया हूँ, पर अच्छे के लिए बदला हूँ। इनफैक्ट अपने अंदर आए इस बदलाव से मैं बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ।
बेवकूफ़ बन रहे हो तुम। वो लड़की पायल, मुझे उसके इरादे कुछ ठीक नहीं लग रहे। कैसे झटके में वो इतना बदल गई, जिसके मुँह से पहले आवाज़ तक नहीं निकलती थी, आज वो ऑफ़िस के प्रोजेक्ट संभाल रही है। इतनी जल्दी कोई भी इंसान कैसे बदल सकता है? ज़रूर कुछ गड़बड़ है।
वो नहीं बदली है मॉम, बल्कि हमारे देखने और समझने का नज़रिया बदल गया है। शादी के बाद मैंने कभी जानना ही नहीं चाहा कि वो क्या चाहती है। उसे वैसे ही रखा जैसे हम चाहते थे। हालात बदले, जिस वजह से वो ऑफ़िस आई और हम उसका ये रूप देख पाए। इसीलिए आपको बदली बदली लग रही है।
तुम समझ नहीं रहे हो कुणाल।
मॉम, प्लीज़, मैं पायल से बहुत प्यार करता हूँ, दिल से, और उसे हमेशा खुश देखना चाहता हूँ। जब से उसने ऑफ़िस आना शुरू किया है, उसके चेहरे पर एक अलग सा कॉन्फिडेंस और खुशी दिखती है, और वो खुश तो मैं खुश।
निशा उसकी बातें सुनकर हैरान रह जाती है। उसकी आँखों में आँसू थे। तुम चाहे कुछ भी कहो, पर मैं सच का पता लगा कर रहूँगी।
क्या बात कर रही हैं आप, मॉम? कैसा सच? क्या सच?
वही जो तुम्हारी आँखों पर बंधी प्यार की पट्टी में तुम्हें देखने नहीं दे रही। पायल केबिन के बाहर खड़ी सब सुन लेती है और वहाँ से चली जाती है। वो अपने केबिन में आकर अपनी चेयर पर बैठ जाती है। इसका मतलब मेरा शक सही था। मॉम को मुझ पर शक हो गया है। कुछ दिनों से मुझे लग रहा था कि कोई मेरा पीछा कर रहा है। ज़रूर मॉम ने मुझ पर नज़र रखने के लिए ऐसा किया है। मुझे बहुत सावधानी से एक एक कदम बढ़ाना होगा और जल्द से जल्द अपना काम पूरा करना होगा। वो ये सब सोच ही रही थी कि उसकी नज़र टेबल पर रखी उसकी और कुणाल की तस्वीर पर जाती है। उसे कुणाल के कहे शब्द याद आने लगते हैं।
मैं पायल से बहुत प्यार करता हूँ, दिल से, और उसे हमेशा खुश देखना चाहता हूँ। जब से उसने ऑफ़िस आना शुरू किया है, उसके चेहरे पर एक अलग सा कॉन्फिडेंस और खुशी दिखती है, और वो खुश तो मैं खुश।
पता नहीं कब इन सब चीज़ों से बाहर निकलूँगी। वो काफ़ी परेशान हो जाती है। एक दिन शाम के सात बज चुके थे। सब लोग घर के लिए निकलने वाले थे। पायल अपने केबिन में थी। आज मुझे किसी भी हाल में वो पेपर्स चुराने ही होंगे। वो यही सब सोच रही थी कि तभी वहाँ कुणाल आ जाता है।
पायल, घर चलें?
आ, मुझे कुछ अर्जेंट काम है कुणाल, प्रोजेक्ट रिलेटेड। तुम जाओ, मैं थोड़ी देर में आ जाऊँगी।
पर ऑलरेडी सात बज गए हैं, काफ़ी देर हो गई है।
मैंने कहा ना कि अर्जेंट काम है, जल्दी से जल्दी खत्म करके आऊँगी।
ठीक है।
कुणाल ऑफ़िस से निकलकर पार्किंग में आ जाता है, जहाँ हेमंत और निशा पहले से मौजूद थे। अरे कुणाल, पायल कहाँ है?
उसे किसी प्रोजेक्ट पर काम करना है तो आने में देर हो जाएगी उसे।
ऐसा कौन सा प्रोजेक्ट चल रहा है जिसके लिए उसे यहाँ रुकना पड़े?
अरे मॉम, होगा कुछ काम।
निशा मन में सोचती है, ज़रूर पायल किसी वजह से ऑफ़िस में रुकी है, मुझे देखना होगा जाकर। अरे मैं वो सिंघानिया वाले प्रोजेक्ट की फ़ाइल लाना तो भूल ही गई, तुम लोग रुको, मैं अभी लेकर आती हूँ।
अरे आप क्यों जा रही हैं? गार्ड को भेजकर मंगवा लीजिए।
अरे वो कैसे समझ पाएगा, मैं खुद लेकर आती हूँ। वो ये कहकर ऑफ़िस की तरफ़ जाने लगती है। दूसरी तरफ़ पायल सबके जाने के बाद निशा के केबिन में जाती है और कुछ ढूँढने लगती है। कहाँ रखा होगा? तभी उसकी नज़र टेबल के नीचे बने एक लॉकर पर जाती है जिसमें कोड लगा हुआ था। हो ना हो, इसी में होगा, पर इसमें तो पासवर्ड लगा हुआ है। वो दो बार कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स डालकर देखती है, पर वो नहीं खुलता। अब एक लास्ट अटेम्प्ट बाकी रह गया था। अगर ये भी गलत हो गया तो मिसेस निशा मल्होत्रा के पास नोटिफिकेशन चला जाएगा और बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। पर मैं ऐसे हार भी तो नहीं मान सकती। जो होगा देखा जाएगा। मॉम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट डेट कुणाल की डेट ऑफ़ बर्थ है। वो डालकर देखती हूँ। वो घबराते हुए कोड डालती है और इस बार लॉकर खुल जाता है। उसमें से वो एक फ़ाइल निकालती है। उसके चेहरे पर एक खुशी थी। तभी उसका फ़ोन बजता है। हेलो। वही निशा ऑफ़िस के अंदर आती है तो तेज कदमों से पायल के केबिन की तरफ़ बढ़ती है। अगर मेरा अंदाज़ा सही हुआ तो पायल अपने केबिन में नहीं होगी। वो झटके से उसके केबिन का दरवाज़ा खोलती है और हैरान रह जाती है। पायल अपनी चेयर पर बैठी काम कर रही थी। पायल निशा को देखकर कहती है, अरे मॉम, आप यहाँ? हाँ, वो एक इम्पोर्टेंट फ़ाइल भूल गई थी तो बस वही लेने आई थी। सोचा तुमसे मिलती चलूँ। पायल मुस्कुरा देती है। तुम काम खत्म करके जल्दी आने की कोशिश करना। जी। ये कहकर निशा उसके केबिन से चली जाती है। पायल भी एक चैन की सांस लेती है। पायल मन में सोचती है, thank God Kunal ने फ़ोन करके बता दिया, वरना पता नहीं क्या होता। जब पायल निशा के केबिन से फ़ाइल ले रही थी तभी उसका फ़ोन बजता है। हेलो।
हेलो, हाँ पायल, वो मॉम ऊपर ऑफ़िस आ रही हैं, शायद कोई फ़ाइल छूट गई है, तुम प्लीज़ ढूँढने में उनकी हेल्प कर देना। हम लोग यहाँ पार्किंग में खड़े हुए हैं।
पायल ये सुनकर घबरा जाती है। तुम चिंता मत करो, मैं देख लूँगी।
ओके।
वो फ़ोन डिस्कनेक्ट कर देती है और जल्दी से सब ठीक करके अपने केबिन में चली जाती है। थोड़ी देर बाद पायल उस फ़ाइल को अपने बैग में रखती है और कार से ऑफ़िस से निकलती है। उसे महसूस होता है कि कोई उसका पीछा कर रहा है। ये ज़रूर मॉम का आदमी होगा, मुझे कुछ करना होगा। वो अपनी कार मार्केट की तरफ़ घुमा लेती है और एक फ़ोन करती है। वो मार्केट से माता रानी के श्रृंगार का सामान खरीदती है, जैसे साड़ी, चुन्नी, चूड़ी और भी बहुत कुछ। वो उसे एक बड़ी सी थाली में रखती है और दोबारा से कार में आकर बैठ जाती है। थोड़ी देर में वो मंदिर पहुँच जाती है। वो आदमी भी उसका पीछा करते हुए मंदिर आ जाता है। मंदिर में काफ़ी भीड़ थी, पर वो फिर भी पायल पर नज़र बनाए रखता है। वो देखता है पायल चढ़ावा पंडित जी को देती है और भगवान के हाथ जोड़कर फिर से अपनी कार के पास आ जाती है और घर के लिए निकल जाती है।
उस आदमी के पास निशा का फोन आता है। क्या हुआ, कुछ पता लगा?
नहीं मैम, उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया। वो ऑफिस से निकली, मार्केट से पूजा के चढ़ावे का सामान लिया और मंदिर जाकर चढ़ा दिया।
क्या?
जी।
तुमने हर पल नजर बनाई हुई थी ना उस पर?
हाँ मैडम, एक मिनट के लिए भी मेरी नजर उन पर से नहीं हटी।
ठीक है। वो फोन काट देती है। थोड़ी देर में पायल घर आती है।
अरे आ गई बेटा, हो गया सारा काम।
हाँ पापा, लगभग हो ही गया है। तभी वहां निशा आती है। काफी टाइम लग गया तुम्हें। हाँ, लौटते टाइम मंदिर गई थी। मन्नत मांगी थी कि जब कुणाल ठीक हो जाएंगे तब चढ़ावा चढ़ाऊंगी। इतने दिनों से जा नहीं पा रही थी। आज दिन अच्छा था तो मंदिर चली गई। हम्म, मैं जानती हूँ कि आपके मन में क्या चल रहा है, पर इतनी आसानी से आप कुछ नहीं जान पाएंगी। वैसे भी आपको बहुत जल्द सब खुद ब खुद पता चलने वाला है, तो इतनी मेहनत की तो जरूरत ही नहीं है। पायल वहां से अपने रूम में चली जाती है। आखिर क्या इरादे हैं पायल के? क्या था उस फाइल में? क्या पायल सच में मन्नत पूरी होने की वजह से मंदिर गई थी? पायल अपने कमरे में चली जाती है जहां कुणाल उसका इंतजार कर रहा था।
आ गई तुम?
हाँ, तुम अभी तक सोए नहीं?
हाँ, तुम आई नहीं थी ना अभी तक। तुम फ्रेश हो जाओ, तब तक मैं खाना लेकर आता हूँ।
खाना?
हाँ, मैंने भी अभी खाना नहीं खाया है, सोचा तुम्हारे साथ ही खा लूंगा। तुम फ्रेश हो जाओ, मैं आता हूँ।
कुणाल ये कहकर किचन में चला जाता है और पायल हैरानी से उसे जाते हुए देख रही थी। उसके चेहरे पर एक अजीब सी उलझन और गुस्सा नजर आ रहा था। दो दिन यूं ही बीत जाते हैं। पायल ऑफिस में थी और उसे किसी के फोन का इंतजार था। तभी उसे एक फोन आता है। वेल डन, मैं अभी आती हूँ। पायल जल्दी से ऑफिस से निकल जाती है। निशा उसे जाते हुए देख लेती है। ये इतनी जल्दी में कहाँ जा रही है? वो अपने फोन से उसी डिटेक्टिव को फोन करती है और पायल का पीछा करने के लिए कहती है। पायल लॉयर श्याम मलानी के ऑफिस पहुंचती है, जहां मिस्टर मलानी और प्रिया उसका इंतजार कर रहे थे।
ये लो पायल, जो पेपर्स तुम्हें चाहिए थे वो रेडी हो गए हैं।
मिस्टर मलानी पायल को एक फाइल देते हैं। Thank you uncle.
Thank you कहने की कोई जरूरत नहीं है पायल। अगर प्रिया मुझे सब कुछ ना बताती तो मैं ये कभी ना करता।
Thank you Priya. आपने मेरे लिए जो किया है उसके बदले में इतना तो मैं कर ही सकती हूँ ना। पायल मुस्कुरा देती है। बस अब वक्त आ गया है चीजों से पर्दा उठाने का। दूसरी तरफ डिटेक्टिव निशा को फोन करता है।
Ma'am, Payal madam lawyer Shyam Malani के ऑफिस में गई हैं।
लॉयर के ऑफिस? आप उस पर पूरी नजर बनाए रखिएगा और मुझे एक एक पल की खबर देते रहिएगा।
जी।
तभी उसे एक कार जाती हुई दिखाई देती है।
ओ नो, पायल मैडम की कार निकल गई।
क्या हुआ? अरे तो आप खड़े खड़े क्या कर रहे हैं? जाइए ना उसके पीछे।
जी।
वो जल्दी से फोन रखता है और पायल की गाड़ी के पीछे जाता है। ऑफिस में निशा परेशान थी कि तभी वहां हेमंत आते हैं।
निशा, मुझे वो ओबरॉयज वाले प्रोजेक्ट की फाइल चाहिए।
अभी रुक जाइए, मैं थोड़ी देर में भिजवाती हूँ।
निशा, आधे घंटे में मेरी मीटिंग है, अर्जेंट है।
निशा झुंझलाते हुए लॉकर खोलती है और उसमें से फाइल निकालकर हेमंत को दे देती है। हेमंत वहां से चले जाते हैं। निशा भी लॉकर बंद करने लगती है कि अचानक से रुक जाती है।
वो अंदर रखी फाइल्स में कुछ ढूँढने लगती है। प्रॉपर्टी के पेपर्स वाली फ़ाइल कहाँ है? वो बहुत ढूंढती है पर उसे नहीं मिलती। अचानक से उसका ध्यान डिटेक्टिव की कहीं बातों पर जाता है कि उसने पायल को लॉयर के पास देखा था। वो तुरंत डिटेक्टिव को फ़ोन से फ़ोन मिलाती है। पायल कहाँ है?
वो आपके घर गई हैं।
निशा फ़ोन डिस्कनेक्ट कर देती है और तुरंत घर के लिए निकल जाती है। दूसरी तरफ़ पायल अपने कमरे में पहुँचती है, जहाँ कुणाल लैपटॉप पर ऑफ़िस का काम कर रहा था। आज वो ऑफ़िस नहीं गया था।
अरे पायल, तुम इस वक्त यहाँ?
हाँ कुछ काम था तुमसे। मैंने कंपनी के फंड से थोड़ा पोर्शन एक ऑर्फनेज के लिए निकाला है। उसी के लिए तुम्हारे सिग्नेचर चाहिए थे।
लाओ।
वो बिना देखे पेपर्स पर साइन करने लगता है। एक बार पढ़ तो लो।
तुमने पढ़ लिए ना तो मुझे क्या ज़रूरत है?
पायल एक जीत की मुस्कान के साथ उसकी तरफ़ देखते हुए बोलती है, इतना भरोसा भी मत करो, कहीं तुम्हारी प्रॉपर्टीज़ अपने नाम ना करा लूँ।
करा लो, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता।
कुणाल सारे पेपर साइन करके पायल को फ़ाइल देता है। पायल मुस्कुराते हुए वो फ़ाइल ले लेती है कि तभी निशा भागती हुई वहाँ आती है। कुणाल! पायल और कुणाल उसकी तरफ़ देखने लगते हैं। ये ये कैसे पेपर साइन कराए हैं इसने तुमसे?
ऑर्फनेज के डोनेशन के लिए।
तुमने पेपर्स पढ़े थे?
उसमें पढ़ना क्या है, मॉम?
जो पूछ रही हूँ बस उसका जवाब दो।
नहीं।
तब तक हेमंत भी वहाँ आ जाते हैं।
क्या हो रहा है ये सब? मेहरा जी ने मुझे बताया कि तुम बहुत जल्दी में घर के लिए निकली हो तो मुझे टेंशन होने लगी और मैं मीटिंग कैंसिल करके यहाँ आ गया। सब ठीक तो है ना?
वो तो अभी पता चल जाएगा कि सब ठीक है या नहीं। निशा पायल के हाथ से पेपर्स छीन लेती है। पायल को तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो मुस्कुराते हुए उन्हें देख रही थी। निशा उन पेपर्स को पढ़ती है और उसके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। क्यों किया तुमने ऐसा? जवाब दो।
ये क्या बोल रही हो तुम? क्या किया है पायल ने?
आपने ही इसे बहुत सर पर चढ़ा रखा था ना? देखो, इसकी करतूत। इसने धोखे से हमारी सारी प्रॉपर्टी जो कुणाल के नाम पर थी अपने नाम पर करवा ली है। हेमंत और कुणाल दोनों हैरान रह जाते हैं।
तुम झूठ बोल रही हो। पायल ऐसा नहीं कर सकती। वो ऐसी लड़की है ही नहीं। तुम सिर्फ़ अपना गुस्सा निकालने के लिए उस पर इल्ज़ाम लगा रही हो।
हेमंत की बात सुनकर पायल की आँखों में हल्के से आँसू आ जाते हैं, पर अगले ही पल वह खुद को संभालते हुए बोलती है, मिसेस मल्होत्रा, सही कह रही हैं पापा। हेमंत पायल को बस देखते रह जाते हैं। कुछ पल के लिए वहाँ सन्नाटा छा जाता है।
मैं तो तुम्हें अपनी बेटी मानता था। तब तुमने ऐसा किया। क्यों किया तुमने ऐसा? मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं कर पाऊँगा पायल। कभी नहीं।
पायल आँखों में आँसू लिए सब कुछ सुन रही थी कि तभी निशा के पास ऑफ़िस से मेहरा जी का फ़ोन आता है।
मैम, आप सब जल्द से जल्द ऑफ़िस आ जाइए।
क्या हुआ मेहरा जी?
आप लोग बस आ जाइए।
निशा हेमंत और कुणाल को बताती है कि तीनों ऑफ़िस के लिए निकल जाती हैं। पायल उन तीनों को जाते हुए देखती है। निशा हेमंत और कुणाल जब ऑफ़िस पहुँचते हैं तो वो तीनों बाहर से देखते हैं कि निशा के केबिन में एक लड़की दीवार की तरफ़ कुर्सी घुमाए हुए बैठी थी। मेहरा जी, ये मेरे केबिन में कौन है? और उसकी हिम्मत कैसे हुई मेरी चेयर पर बैठने की?
वो तीनों केबिन के अंदर जाते हैं। कौन हो तुम और किसने तुम्हें यह हक दिया कि मेरी चेयर पर बैठ सको? वो लड़की उनकी तरफ़ कुर्सी घुमाते हुए बोलती है, नई मालकिन हूँ मैं इस कंपनी की। उसे देखकर सबके चेहरों की हवाइयाँ उड़ जाती हैं। त्रिशा? वाह, तो शुक्र है आप लोगों को मेरा नाम तो याद है। मुझे लगा था कि मेरी तरह मेरा नाम भी भूल गए होंगे।
तुम यहाँ क्या कर रही हो त्रिशा?
त्रिशा कुणाल के पास आती है और उससे कहती है, तुम्हारी बहुत याद आ रही थी मिस्टर एक्स हस्बैंड। त्रिशा हेमंत के सामने जाकर खड़ी हो जाती है और आंखों में हल्के से आंसू लिए उनके पैर छूती है। कैसे हैं आप?
ठीक हूँ।
मैं बताती हूँ। तभी पायल वहां आ जाती है। त्रिशा मेरी बेस्ट फ्रेंड है। व्हाट? जी। कुणाल बस पायल को देखे जा रहे थे। मैंने ये शादी ही आप लोगों को सबक सिखाने के लिए करी थी। इस कहानी की शुरुआत तब हुई जब मैं दो साल पहले चेन्नई में अपनी पढ़ाई पूरी करके मुंबई आई और त्रिशा से मिलने के लिए उसके हॉस्टल गई। हेलो आंटी, पहचाना मुझे? मैं पायल, त्रिशा की फ्रेंड। हेलो बेटा, कैसी हो तुम? मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? और त्रिशा का रूम कौन सा है? मैं ठीक हूँ। त्रिशा अब यहाँ नहीं रहती। नहीं रहती? उसने हॉस्टल चेंज कर दिया क्या? नहीं, एक साल पहले उसकी शादी हो गई थी। क्या? त्रिशा की बच्ची, उसने शादी कर ली और मुझे बताया भी नहीं? आप प्लीज मुझे उसका घर का एड्रेस दे दीजिए, मैं अभी जाकर उसकी खबर लेती हूँ। वो अपने ससुराल नहीं रहती। क्या मतलब? क्या बात है? प्लीज बताइए मुझे, त्रिशा है कहाँ? पायल और वो लेडी सोफे पर बैठ जाती है। त्रिशा अपना एमबीए कर रही थी। त्रिशा का इस दुनिया में कोई नहीं था, ये तो तुम भी जानती हो। कुछ सालों पहले उसके पेरेंट्स एक एक्सीडेंट में मौत हो गई थी। उनकी सेविंग से उसने अपनी पढ़ाई आगे बढ़ाई थी, पर सारी सेविंग्स ऐसे ही तो खत्म नहीं करी जा सकती ना। इसलिए उसने डिसाइड किया कि वो पढ़ाई के साथ जॉब करेगी। उसने एमबीए करने के साथ में ही एक कंपनी ज्वाइन कर ली। पढ़ाई पूरी ना होने की वजह से उसे बहुत अच्छी सैलरी तो नहीं मिल रही थी, पर वो इतनी शार्प थी कि बहुत जल्द सब कुछ सीख रही थी। वो जिंदगी में बहुत कुछ हासिल करना चाहती थी अपनी मेहनत से। कुछ दिन तक तो सब ठीक रहा, पर कुछ दिनों बाद वो बहुत खुश खुश सी रहने लगी। मेरे कई बार पूछने पर भी वो टाल गई, इसलिए मैंने बहुत दबाव नहीं डाला उस पर। एक दिन वो मेरे पास आई और उसने कहा कि वो शादी कर रही है। मैं हैरान रह गई इस बात पर। उसकी पढ़ाई के बारे में पूछने पर उसने कहा कि उसका हस्बैंड उसकी पढ़ाई पूरी करवा देगा। थोड़े दिनों में उसने शादी कर ली। मैं उस वक्त मुंबई में नहीं थी, इसलिए उसकी शादी में नहीं जा पाई। शादी के बाद वो दो तीन बार मुझसे मिलने आई। वो बहुत खुश लग रही थी, पर धीरे धीरे उसका चेहरा मुरझाने लगा। मेरे कई बार पूछने पर भी उसने कुछ नहीं बताया। फिर उसने यहाँ आना बंद कर दिया। एक दिन मैं यहीं पर काम कर रही थी कि एक पुलिस वाले का मेरे पास फोन आया और उसने मुझे हॉस्पिटल बुलाया। मैं जल्द ही हॉस्पिटल गई, जहां मैंने त्रिशा को जख्मी हालत पर बेड पर लेटे देखा। पुलिस ने बताया कि उसका एक्सीडेंट हो गया है और उसके बैग से उन्हें हॉस्टल का एड्रेस मिला। एक्सीडेंट? अभी त्रिशा कहाँ है और उसका पति, परिवार? त्रिशा के शरीर के घाव तो भर गए, पर न जाने मन पर कैसे घाव मिले उसको जो आज तक नहीं भर पाए।
वो आज भी हॉस्पिटल में ही डॉक्टर्स की देख रेख में है, पर ना तो कुछ बोलती है और ना ही किसी से बात करती है, बस खुद में ही खोई रहती है। आंटी प्लीज आप मुझे त्रिशा के पास ले चलिए, मिलना चाहती हूँ उससे। ठीक है चलो। पायल और वो औरत हॉस्पिटल में त्रिशा के पास जाती हैं, जहां त्रिशा वार्ड की खिड़की से आसमान देख रही थी। पायल की आंखें भर आती हैं उसे ऐसे देखकर। जिस चेहरे पर हमेशा एक खिलखिलाती हंसी देखी थी, आज वो एक मुरझाए हुए फूल जैसी थी। त्रिशा। त्रिशा अपना नाम सुनकर दरवाजे की तरफ देखती है। अपने सामने अपने बचपन की दोस्त को देखकर आज पहली बार उसके भाव बदले थे, जैसे कि वो बहुत कुछ कहना चाह रही हो। पायल उसके मन का हाल समझ रही थी, वो दौड़कर उसके गले लग जाती है। पायल के गले लगते ही त्रिशा के मन का सारा गुब्बार, सारा दर्द आंसू बनकर निकलने लगा। वो फूट फूट कर रोने लगती है। बस बस, संभाल खुद को, तू ऐसी हालत में है, तूने मुझे बताया क्यों नहीं? मैं सब कुछ छोड़कर तेरे पास आ जाती। दोनों हॉस्पिटल के बेड पर बैठती हैं। पायल त्रिशा के आंसू पोंछती है। मुझे सब कुछ शुरू से बता कि आखिर हुआ क्या है जिस वजह से आज तेरी ये हालत हो गई है, बताओ मुझे। त्रिशा बताना शुरू करती है। आखिर क्या हुआ था त्रिशा के साथ जिसने उसे ऐसी हालत में पहुंचा दिया? उसने तो अपनी मर्जी से शादी करी थी, तो क्यों वो इस हालत में थी आज? मेरा एमबीए का सेकेंड ईयर स्टार्ट हुआ था। मम्मी पापा के जाने के बाद उनकी सेविंग से काम चल रहा था, पर खाली सेविंग्स के दम पर भी काम सर्वाइव। इसलिए मैंने सोचा कि साथ ही मैं इंटर्नशिप कर लेती हूँ। अगर स्टाइपेंड मिल जाएगा तब भी ठीक है, और अगर नहीं तब भी अगर अच्छी कंपनी का एक्सपीरियंस होगा तो एमबीए खत्म होते ही जॉब मिल जाएगी। तुझे तो पता है ना कि हमेशा से मैं कितनी एम्बिशियस रही हूँ। मैंने हमेशा एक एस्टैब्लिश्ड करियर का सपना देखा था। इसी सब की वजह से मैंने कंपनीज में अप्लाई करना शुरू किया और मुझे कॉल आया मल्होत्रा ग्रुप ऑफ कंपनीज से। Hello,
Am I speaking to Miss Trisha Gupta?
yes,
मैं मल्होत्रा ग्रुप ऑफ कंपनी से अजीत मेहरा बोल रहा हूँ। आपने हमारी कंपनी में इंटर्नशिप के लिए अप्लाई किया था।
yes sir,
आप कल दस बजे सुबह ऑफिस आ जाइएगा इंटरव्यू के लिए।
okay sir, thank you so much. Trisha phone रख देती है। वो बहुत खुश थी और कल इंटरव्यू पर जाने की तैयारी करने लगती है। अगले दिन सुबह वो ऑफिस पहुंचती है।
आइए, यहाँ से दो कैबिन छोड़कर मिस्टर कुणाल मल्होत्रा का कैबिन है, आप वहां चली जाइए।
ओके। त्रिशा कुणाल के केबिन में जाती है और दरवाजे पर खड़ी थी और कुणाल दूसरी तरफ पीठ करके किसी से फोन पे बात कर रहा था। कुणाल बात करके फोन रखता है कि तभी त्रिशा बोलती है, May I come in sir? Kunal उसकी तरफ घूमता है और त्रिशा को देखता है।
Yes, please come in.
Trisha अंदर आती है और कुणाल के सामने पड़ी चेयर पर बैठ जाती है। वो अपने डॉक्यूमेंट्स कुणाल को देती है। कुणाल उन्हें देखता है।
Hmm, क्वाइट इंप्रेसिव. आपका एकेडमिक रिकॉर्ड काफी अच्छा है। आपका एमबीए का सेकंड ईयर चल रहा है, तो आप ट्रेनिंग मैनेज कैसे करेंगी?
सर, मैं सुबह क्लासेस खत्म करके एक बजे तक आ जाऊंगी ऑफिस।
Are you sure you can manage?
Yes.
Okay.
Kunal उससे थोड़ी बहुत चीजें पूछता है और उसे कल से ज्वाइन करने के लिए कहता है। अगले दिन से त्रिशा अपनी क्लासेस खत्म करके ऑफिस आने लगती है। वो बहुत मन से सारे काम सीखती है। लगभग एक महीना हो गया था उसे ऑफिस आते हुए। कुणाल का भी अक्सर उस पर ध्यान चला जाया करता था। निशा ने यह बात नोटिस करी थी। वो कुणाल के पास आती है।
अरे मॉम, आप कोई काम था क्या?
नहीं, काम नहीं था। मुझे तुमसे कुछ बात करनी थी तुम्हारी शादी के बारे में।
शादी? अचानक से?
अचानक से नहीं, कुछ दिनों से मेरे मन में ये बात चल रही थी, बस कहने का मौका नहीं मिला। कुणाल उनकी तरफ देखने लगता है। मेरी नजर में एक लड़की है।
कौन है वो?
निशा केबिन से बाहर देखती है जहां त्रिशा बैठी काम कर रही थी। त्रिशा?
त्रिशा?
हाँ, मुझे त्रिशा पसंद है तुम्हारे लिए। मैंने उसके बारे में पता किया है। उसके पेरेंट्स की कुछ टाइम पहले एक एक्सीडेंट में डेथ हो गई थी। तब से त्रिशा हॉस्टल में रहती है। मुझे लगता है कि तुम्हारे लिए परफेक्ट रहेगी और हमारे घर को भी अच्छे से संभाल लेगी। तुम्हारा क्या सोचना है इस बारे में?
थोड़ा टाइम दीजिए, मैं त्रिशा से बात करके बताता हूँ।
ठीक है। निशा वहां से चली जाती है और कुणाल निशा की बातों के बारे में सोचने लगता है। शाम को काम की वजह से त्रिशा को ऑफिस से निकलने में देर हो जाती है। वो ऑफिस के बाहर रोड पर खड़ी होकर फोन से कैब बुक कर रही थी, तभी उसके सामने एक कार आकर रुकती है। वो कुणाल की ही कार थी।
आओ त्रिशा, मैं छोड़ देता हूँ तुम्हें।
It's okay sir, I manage, बस कैब ही बुक कर रही हूँ।
मैं उसी तरफ जा रहा हूँ। I will drop you, come.
Trisha कुछ सोचकर कार में बैठ जाती है।
सो तुम्हारा एमबीए चल रहा है?
Yes sir.
So what are your future plans? इसके आगे क्या सोचा है?
किसी एमएनसी में एक हायर पोजीशन पर जाना है सर, और वहीं अपना करियर बनाना है। इसलिए मैंने इंटर्नशिप ज्वाइन करी ताकि एमबीए खत्म होने के बाद मेरा थोड़ा भी टाइम वेस्ट ना हो। मैंने बचपन से ही सपना देखा है एक अच्छे करियर का। अपने पैसों से मैं उन लड़कियों के लिए भी कुछ करना चाहती हूँ जो किसी मजबूरी की वजह से अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पाती। त्रिशा बोलती जा रही थी और कुणाल बस उसकी बातें और सपने सुन रहा था। थोड़ी देर में त्रिशा का हॉस्टल आ जाता है। त्रिशा कार से उतरती है। Thank you sir. Kunal हल्का सा मुस्कुराकर वहां से चला जाता है। त्रिशा भी मुस्कुराते हुए हॉस्टल के अंदर चली जाती है। कुणाल अपने घर पहुंचता है जहां निशा हॉल में पहले से ही मौजूद थी। अरे कुणाल, आ गए तुम?
मॉम, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। मुझे नहीं लगता कि त्रिशा मेरे और हमारे घर के लिए सही है, क्योंकि उसके सपने बहुत बड़े हैं।
पर क्यों?
मॉम, वो एक करियर ओरिएंटेड लड़की है और मुझे नहीं लगता कि वो सिर्फ होम मेकर बनकर रह पाएगी।
कुणाल उन्हें त्रिशा से हुई सारी बातें बताता है। ऐसा कुछ नहीं है, अभी उसकी जिंदगी में है ही क्या, इसलिए अपनी जिंदगी जीने के लिए वो ये सब सोच रही है। जब इतने बड़े घर की बहू बन जाएगी तब ये बातें खुद ब खुद छूट जाएंगी। घर में रहे, जो मर्जी वो करे।
पर
तब तक हेमंत वहां आ जाते हैं।
तुम अपनी सोच की वजह से किसी और की जिंदगी क्यों खराब करना चाहती हो?
ज़रूरी तो नहीं कि हर किसी की चाह सिर्फ़ बड़े घर की बहू बनना हो।
यही सच है, आप मानो या ना मानो, और वैसे भी मैं अपने बेटे के लिए कोई गलत फैसला तो नहीं लूँगी ना। आपको बीच में पड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है।
पर
निशा उनकी बात बीच में काटते हुए कुणाल से कहती है, तुम्हें अपनी मॉम पर भरोसा है? कुणाल हाँ में सिर हिलाता है। तो फिर त्रिशा से बात करो।
ठीक है।
अगले दिन त्रिशा में कुछ काम कर रही थी कि कुणाल उसके पास आता है।
त्रिशा, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है।
हाँ कहिए ना।
यहाँ नहीं, ऑफ़िस के सामने एक कॉफ़ी शॉप है, वहाँ चलें?
चलिए। दोनों कॉफ़ी शॉप में चले जाते हैं। क्या बात है सर?
त्रिशा, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ।
जी।
मैं जानता हूँ कि मेरे मुँह से ये बात सुनकर तुम हैरान हो, पर यही सच है। मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी में शामिल करना चाहता हूँ।
लेकिन सर, आप मेरे बारे में कुछ नहीं जानते।
सब कुछ जानता हूँ और मुझे किसी भी बात से कोई प्रॉब्लम नहीं है।
आप इतने बड़े और रेप्यूटेड बिजनेसमैन हैं, आपको आपके लेवल की बहुत सी लड़कियाँ मिल जाएँगी। फिर आप मुझसे क्यों शादी करना चाहते हैं?
इंसान का लेवल उसके पास कितना पैसा है इससे डिसाइड नहीं किया जाता। मैंने सीधे शब्दों में तुमसे अपने दिल की बात कह दी है। मैं चाहता हूँ कि तुम इस बारे में सोचो और तुम्हें जैसा सही लगे मुझे बताओ।
आह, मुझे सोचने के लिए कुछ टाइम चाहिए सर।
नो प्रॉब्लम, अच्छे से सोच लो। और सर नहीं, कुणाल।
त्रिशा हल्का सा मुस्कुरा देती है। रात को वो अपने हॉस्टल रूम में कुणाल की बातों के बारे में सोच रही थी। क्या करूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा। मेरे सपने और एम्बिशियस जिन्हें मैं पूरा करना चाहती हूँ, उनका क्या होगा? पर वो इतने बड़े बिजनेसमैन हैं, उनकी मॉम इतना बड़ा बिज़नेस संभाल रही है। इसका तो मतलब यही है ना कि वो लोग फीमेल को आगे बढ़ना देखना चाहते हैं। मैं अपनी पढ़ाई और जॉब आराम से कर सकती हूँ। वैसे भी एक ना एक दिन तो शादी करनी ही है, तो क्या प्रॉब्लम है? वो यही सब सोचकर कुणाल से शादी करने का मन बना लेती है और अगले दिन त्रिशा ऑफ़िस में कुणाल के केबिन में आती है। कुणाल,
हाँ कहो, क्या सोचा तुमने?
आ, मैं आपसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। कुणाल के चेहरे पर मुस्कान आ जाती है। कुणाल और त्रिशा निशा और हेमंत को इस बारे में बताते हैं। कुछ ही दिनों में दोनों की शादी हो जाती है। शुरू शुरू में त्रिशा बहुत खुश थी, घूमना फिरना लगा ही रहता था। सब उससे बहुत प्यार करते थे। शादी के बीस दिन बाद त्रिशा तैयार होकर कहीं जा रही थी।
अरे त्रिशा, कहाँ जा रही हो?
नेक्स्ट मंथ से लास्ट ईयर के एग्ज़ाम है, तो एग्जामिनेशन फॉर्म भरने जा रही हूँ। कुणाल उससे कुछ नहीं कहता। त्रिशा कॉलेज जाकर फॉर्म भर देती है। उसके बाद से वो एग्ज़ाम की प्रिपरेशन में जुट जाती है और एग्ज़ाम देती है। वो बहुत खुश थी अपनी ज़िंदगी में। एक महीने बाद उसका रिज़ल्ट आता है। वो बहुत अच्छे मार्क्स से पास हुई थी। मॉम, पापा, कुणाल, मेरा रिज़ल्ट आ गया है। मैं 87 परसेंट मार्क्स आए हैं। कंग्रेचुलेशंस।
मुबारक हो बेटा।
Congrats।
Thank you all of you.
और मॉम, कुणाल, मैं सोच रही थी कि कल से ऑफिस ज्वाइन कर लूं। आप लोगों को क्या लगता है? ऑफिस? जी, पहले मेरा एमबीए कंप्लीट नहीं था तो ट्रेनिंग कर रही थी, पर मैं as a full time employee join करना चाहती हूँ। आप लोगों ने मेरा काम तो देखा ही है। कुणाल और निशा एक दूसरे की तरफ देखते हैं। त्रिशा, बेटा तुम्हें काम करने की क्या जरूरत है? आई I mean mean, इतने बड़े घर की बहू हो, तुम्हें क्या जरूरत है? सब कुछ तो है तुम्हारे पास। मैं मानती हूँ कि सब है मेरे पास, पर मैं हमेशा से अपना करियर बनाना चाहती थी। मेरे पैसों की वजह से नहीं, बल्कि अपने सपनों के लिए ऑफिस जाना चाहती हूँ। और मैं पहले भी तो काम करती ही थी ऑफिस में। देखो त्रिशा, हमारे घर की बहुएं होम मेकर बनकर ही रहती हैं। तुमने शादी के बाद अपनी पढ़ाई पूरी करी, हमने कुछ नहीं कहा, पर अब तुम्हें सिर्फ इस घर की बहू बनकर ही रहना होगा। त्रिशा उनकी बात सुनकर हैरान रह जाती है। कुणाल, आप मॉम से कहिए ना, आप तो जानते हैं ना कि मैं हमेशा से जिंदगी में एक मुकाम हासिल करना चाहती थी, और मॉम वो भी तो ऑफिस संभालती है, तो उन्हें मेरे काम करने से क्या प्रॉब्लम है?
मॉम सही कह रही है त्रिशा, शादी के बाद एक लड़की की जिंदगी उसका पति और परिवार ही होता है, और तुम्हें तो इस घर में कोई कमी ही नहीं है। जो चाहे खरीदो, जहां चाहे घूमो फिरो, काम करने की क्या जरूरत है। रही बात मॉम की, तो उनके ऊपर परिवार की जिम्मेदारी थी, इसलिए वो ऑफिस जाती हैं, क्योंकि पापा नहीं संभाल सकते थे चीजें।
त्रिशा बस कुणाल को देखे जा रही थी। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि उसकी और निशा की सोच ऐसी है। ये किस जमाने में जी रहे हैं आप लोग? आप लोग चाहते हैं कि लड़कियां सपने देखना ही छोड़ दें? क्या उनके सपनों की अहमियत बस इतनी है कि बड़े घर में शादी हो गई तो अब क्या? हमें जो कहना था हमने कह दिया, इन सब बातों का कोई मतलब नहीं है। ये कहकर निशा और कुणाल वहां से चले जाते हैं। त्रिशा आंखों में आंसू भरे वहीं खड़ी रह जाती है, मानो अपने सपनों को अपनी आंखों के सामने दम तोड़ता देख रही हो। हेमंत बेबस से उसे यूं खड़ा देख रहा था। उसकी आंखें भी भर आती हैं। क्या हर लड़की का सपना बस बड़े घर में शादी हो जाए यही होता है? क्या ऐसी सोच रखना ठीक है? मेरी नजर में नहीं, ऐसा सोचना भी गलत है। निशा और कुणाल के मना करने के बाद त्रिशा बहुत उदास रहने लगी। वो कभी कभी हॉस्टल आ जाया करती थी, पर किसी को कभी कुछ बताया नहीं उसने। वक्त के साथ उसके अंदर की घुटन बढ़ने लगी, पर वो कुछ नहीं कर पा रही थी। हेमंत अक्सर उसके पास जाया करते थे और एक पिता की तरह उसके सर पे हाथ रख दिया करते थे। घुटन की वजह से त्रिशा ने शराब का सहारा लेना शुरू कर दिया। एक दिन वो लड़खड़ाते कदमों से घर आती है।
ये सब क्या है त्रिशा, तुमने शराब पी है?
अब तुम्हें इसमें भी प्रॉब्लम है? हाँ? <laughs> आप ही लोगों ने तो कहा था कि मैं इतने बड़े घर की बहू हूँ, जो चाहे वो कर सकती हूँ, तो फिर क्यों टोक रही हो मुझे? हाँ? <laughs> कुछ भी करने से ये मतलब नहीं कि तुम सरेआम हमारी इज्जत का जनाजा निकालो। क्या कहेगी दुनिया कि मल्होत्रा खानदान की बहू शराब पीकर तमाशे करती है?
मॉम, अब इंसान कुछ तो करेगा ही। ऑफिस जाकर काम करूं, इसमें भी आपके परिवार की इज्जत कम होगी, तो जीने के लिए कुछ तो करूंगी ही ना। कुणाल, इसे कमरे में लेकर जाओ। कुणाल त्रिशा को कमरे में ले जाता है। त्रिशा की ऐसी हालत देखकर हेमंत की आंखें भर आती हैं।
अच्छी खासी लड़की की जिंदगी तबाह कर दी तुम लोगों ने। देखना, एक दिन बहुत पछताओगे तुम लोग।
ये कहकर हेमंत वहां से चले जाते हैं। अगले दिन त्रिशा सोकर उठती है। कुणाल और निशा ऑफिस जा चुके थे। उसका सर बहुत भारी था। उसे रात की सारी बातें याद आती हैं। वो उठकर घर के मंदिर में जाती है और फूट फूट कर रोने लगती है। हेमंत उसके बगल में आकर बैठ जाते हैं। मैं क्या करूं पापा, कुछ समझ नहीं आ रहा। मैं ऐसी नहीं थी, पता नहीं क्यों ये सब कर रही हूँ।
जानता हूं बेटा कि तुम ऐसी नहीं हो, तुम गलत नहीं हो, पर तुम्हारे साथ गलत हो रहा है। मेरी एक बात मानोगी?
कहिए।
चली जाओ इस घर से।
ये आप
ठीक कह रहा हूं, इस घर में तुम कभी खुश नहीं रह पाओगी। जिंदगी भर बस घुटोगी। ऐसी जिंदगी जीने से अच्छा है कि यहां से जाकर अपनी जिंदगी की नई शुरुआत करो।
हेमंत के समझाने पर त्रिशा घर छोड़कर जाने का फैसला करती है। वो हेमंत के पैर छूकर घर से चली जाती है। जब निशा को इस बात का पता चलता है तो वो खुश होती है क्योंकि त्रिशा से अब उन्हें कोई परेशानी ही हो रही थी। वो कुणाल को भी समझा लेती है। त्रिशा का रास्ते में एक्सीडेंट हो जाता है। उसके पास से हॉस्टल का नंबर मिलता है, जिसे वहां आई पुलिस हॉस्टल की वार्डन को इन्फॉर्म करती है और त्रिशा को हॉस्पिटल पहुंचाया जाता है। त्रिशा और पायल दोनों की आंखों में आंसू थे। मेरी गलती बस यह थी कि मैंने खुद ये सोच लिया था कि ये लोग मेरे सपनों की कद्र करेंगे। इतनी सी गलती की इतनी बड़ी सजा। क्या लड़की के सपनों की कोई कीमत नहीं होती? होती है, बहुत होती है। समाज को ये समझना होगा। जो तुमने सहा, बहुत लोगों के लिए यह एक बहुत छोटी सी बात होगी। उनके हिसाब से तुम्हें जिद करने की क्या जरूरत थी? बड़ा घर, अच्छा पति था तो तुम्हारे पास, और क्या चाहिए किसी को? पर यह सच नहीं है। किसी की आंखों से अगर उसके सपने छीन लिए जाए तो बहुत दर्द होता है। किसने हक दिया आपको कि आप सामने वाले की जिंदगी का फैसला लो? कहने को तो हम इतने एडवांस हो चुके हैं, पर इन बातों को अभी भी सीरियसली नहीं लिया जाता। एक तरफ बड़ा घर हो और दूसरी तरफ हमारे सपने, तो हमसे उम्मीद की जाती है कि हम उस बड़े घर को चुनें और सपनों को छोड़ दें, क्योंकि वो तो बहुत छोटी चीज है ना। बड़ा घर हाथ से निकल गया तो नुकसान हो जाएगा। ठीक कह रही हो तुम, पर तुम चिंता मत करो, तुम्हें इंसाफ जरूर मिलेगा। मैं दिलाऊंगी, चाहे उसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े। उन लोगों को सबक मिलना जरूरी है, लेकिन इस सब के लिए मुझे तुम्हारे साथ की जरूरत है। इसलिए खुद को संभालो और अपने लिए खड़ी हो।
त्रिशा हाँ में सिर हिलाती है। कुछ दिनों में पायल त्रिशा को घर ले आती है। पायल कुणाल की ज़िंदगी में आने का मौका ढूँढने लगती है। पायल अक्सर निशा को मंदिर में मिलने लगी। वो बहुत ही सिंपल से गेटअप में होती थी। उसे देखकर लगता था कि उसकी दुनिया बहुत छोटी है और उसे ज़िंदगी से कुछ खास नहीं चाहिए। उसने निशा से जान पहचान बढ़ाई और उसके मन में यह बात डाल दी कि उसे सिर्फ़ एक परिवार चाहिए क्योंकि वो अनाथ है।
मॉम, त्रिशा के साथ जो हुआ वो अच्छा नहीं हुआ। अब दोबारा से ये सब।
त्रिशा के साथ जो हुआ उसमें हमारी कोई गलती नहीं थी। अगर वो चीज़ें समझ जाती तो खुशी खुशी अपनी ज़िंदगी बिताती। खैर, पायल बहुत अच्छी लड़की है। मुझे लगता है वो हमारे परिवार के लिए परफेक्ट रहेगी।
पर इस बार मैं पायल को पहले ही सब कुछ बता दूँगा कि अगर उसे शादी करनी है तो घर पर ही रहना होगा।
ठीक है, पर त्रिशा के बारे में मत बताना।
पर
उसमें हमारी गलती नहीं थी। हमने उसके साथ ऐसा कुछ नहीं किया था। शादी के बाद अगर लगेगा कि बताना चाहिए तो बता देंगे। कुणाल चुप रह जाता है। कुणाल और पायल एक दूसरे से मिलते हैं। पायल कुणाल को ये यकीन दिला देती है कि उसका सपना सिर्फ़ एक परिवार का है और कुछ नहीं। कुछ ही दिनों में पायल और कुणाल की शादी हो जाती है। और तब से शुरू हुआ इस अधूरी कहानी को उसके अंजाम तक पहुँचाने का सफ़र। निशा कुणाल और हेमंत एकदम शौक थे। कुणाल बस पायल को देखे जा रहा था। I don't believe this तुम दोनों लड़कियों ने मिलकर ये सब किया? मैं अभी पुलिस को बुलाती हूँ। दो मिनट के अंदर तुम दोनों की अकल ठिकाने आ जाएगी। पायल कुछ कहने वाली होती है कि कुणाल निशा से बोलता है,
इसकी कोई ज़रूरत नहीं है मॉम।
कुणाल?
हमने गलत किया है तो उसकी सजा तो हमें मिलनी ही चाहिए।
पायल कुणाल की तरफ़ हैरानी से देखने लगती है। तुम्हें पता भी है कि तुम क्या बोल रहे हो?
मैं होश में हूँ मॉम।
कहा था ना मैंने तुमसे कि जो तुम लोग कर रहे हो, एक ना एक दिन उसका फल तुम लोगों को मिलेगा।
ये कहकर हेमंत वहाँ से चले जाते हैं। कुणाल भी चला जाता है। कुणाल कहाँ जा रही हो तुम? कुणाल बिना उनकी बात सुने ऑफ़िस से निकल जाता है। निशा गुस्से से त्रिशा और पायल को देखती है। छोड़ूँगी नहीं मैं तुम दोनों को। ये कहकर निशा भी वहाँ से चली जाती है। त्रिशा और पायल एक दूसरे की तरफ़ देखती हैं। उनके चेहरे पर एक जीत की मुस्कान थी। अगले दिन निशा घर के हॉल में परेशान घूम रही थी कि तभी वहाँ पर कुणाल आता है। अच्छा हुआ तुम आ गए बेटा। मैंने लॉयर को घर बुलाया है। ऐसा सबक सिखाऊँगी उन दोनों को कि एक ज़िंदगी भर याद रखेंगी। तुम रुको, लॉयर आता ही होगा।
नहीं मॉम, मैं नहीं रुकूँगा।
क्यों? और कहाँ जा रहे हो तुम?
पायल के पास, ऑफ़िस।
What
उससे और त्रिशा से माफ़ी मांगने।
तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना?
प्यार करता हूँ मैं पायल से। खुद से ज़्यादा उससे प्यार हो गया मुझे। वो बुरी नहीं है, बहुत अच्छी है। अपनी दोस्त के लिए उसने अपनी ज़िंदगी दांव पर लगा दी। मैं उन दोनों से माफ़ी मांगकर प्रायश्चित करना चाहता हूँ। आशीर्वाद दीजिए मुझे कि मैं सफल हूँ।
वो निशा के पैर छूने के लिए झुकता है, पर वो पीछे हो जाती है।
तुम्हारी इस बेवकूफ़ी में मैं तुम्हारा साथ नहीं दे सकती हूँ। दूर हेमंत खड़े हुए सब देख रहे थे। उनकी आँखों में आँसू और चेहरे पर मुस्कान थी। कुणाल उनके पास आता है।
मैं जानता हूँ कि मैंने आपको कभी वो इज़्ज़त नहीं दी जो एक पिता को देनी चाहिए, पर आज मैं गलती को सुधारने जा रहा हूँ और आपका आशीर्वाद चाहता हूँ। क्या आप देंगे?
हेमंत उसे गले लगा लेते हैं।
मैं बहुत खुश हूँ कि आज मुझे मेरा बेटा मिल गया। मैं जानता हूँ तुम अपने मकसद में ज़रूर कामयाब होगे। मेरा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ है।
कुणाल उनके पैर छूकर ऑफ़िस चला जाता है। वो पायल के केबिन में जाता है। तुम तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
कुछ कहना चाहता था तुमसे। जो कुछ भी हुआ उसकी माफ़ी मांगना चाहता हूँ तुमसे और त्रिशा से।
माफ़ी? मांग ली? अब तुम यहाँ से जा सकते हो।
कुछ और भी कहना था।
पायल उसकी तरफ़ देखने लगती है।
प्यार करता हूँ मैं तुमसे, बहुत ज़्यादा। तुम्हारी आँखों में अपने लिए प्यार ना सही, पर नफरत नहीं देख सकता मैं।
पायल उसकी बात सुनकर हैरान रह जाती है। एक और नाटक? तुम्हें क्या मैं बेवकूफ़ दिखती हूँ जो तुम्हारी इन मीठी मीठी बातों में आ जाऊँगी? और एक बात, मैं तुम्हारी कोई बीवी नहीं हूँ, क्योंकि त्रिशा से तुम्हारा डिवोर्स कभी हुआ ही नहीं। तो पति होने का हक जताने के बारे में सोचना भी मत, समझे तुम? कुणाल मल्होत्रा? वो अपना मंगलसूत्र उतार कर कुणाल के हाथ में रख देती है। कुणाल की आँखों में आँसू आ जाते हैं।
जानता हूँ कि मेरा तुम पर कोई अधिकार नहीं है। अगर तुम ये ना भी करती, तब भी मैं कोई हक नहीं जताता तुम पर। पर मेरा प्यार सच्चा है, उसमें कोई धोखा नहीं है।
अच्छा इतना प्यार करते हो? क्या कर सकते हो अपने प्यार के लिए?
कुछ भी, जो तुम चाहो, मैं सब कुछ करने को तैयार हूँ।
तब तक त्रिशा वहाँ आ जाती है। क्या बात है पायल, तुम ठीक तो हो ना? और ये यहाँ क्या कर रहा है? कुछ नहीं, ये कहता है कि मुझसे बहुत प्यार करता है और अपने प्यार को साबित करने के लिए कुछ भी कर सकता है। तो वही सोच रही थी कि क्या करूँ? कुछ सोचकर पायल कुणाल की तरफ़ देखती है और बोलती है, जिस ऑफ़िस में इतने सालों से बॉस बनकर रहे हो, क्या वहाँ एक मामूली से एम्प्लॉय बनकर काम कर पाओगे? इस ऑफ़िस में एक आम सैलरीड एम्प्लॉय की तरह काम करोगे? कुणाल कुछ सोचने लगता है, क्या हुआ? प्यार का भूत उतर गया? अब जाओ यहाँ से, बहुत काम है मुझे। वो मुड़कर अपनी चेयर के पास जाने लगती है कि तभी कुणाल बोलता है।
मंजूर है, मैं तैयार हूँ।
पायल और त्रिशा हैरानी से उसकी तरफ़ देखने लगती हैं। पायल खुद को संभालते हुए बोलती है, ठीक है, कल से टाइम पर आ जाना ऑफ़िस, अगर जरा से भी लेट हुई तो सैलरी कटेगी।
ठीक है, वैसे thank you
thank you, किस लिए?
मुझे मेरा प्यार साबित करने का मौका देने के लिए।
ये कहकर कुणाल वहाँ से चला जाता है और पायल बस हैरानी से उसे देखती रह जाती है। तुम श्योर हो जो तुमने किया है? हाँ, बहुत प्यार प्यार कर रहा है ना, दो दिन में अकल ठिकाने आ जाएगी।
पायल अंदर से थोड़ी परेशान हो जाती है, पर बहुत सफ़ाई से त्रिशा के सामने छुपा लेती है। दूसरी तरफ़ कुणाल घर पहुंचकर सारी बात हेमंत और निशा को बताता है। अपने ही ऑफ़िस में तुम एक आम से एम्प्लॉय बनकर काम करोगे? तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना कुणाल? और उस लड़की की हिम्मत कैसे हुई ऐसा कहने की?
मैं खुश हूँ कुणाल कि पायल ने कम से कम तुम्हें एक मौका दिया। इस मौके को अपने हाथ से जाने मत देना बेटा, और अपने प्यार को जीत कर दिखाना।
उसकी बात सुनकर कुणाल के चेहरे पर एक मुस्कान आ जाती है। वो हाँ में सिर हिलाता है। वो अपने कमरे में चला जाता है। निशा गुस्से से हेमंत की तरफ़ देखती है और वो भी वहाँ से चले जाते हैं। अगले दिन सुबह कुणाल ऑफ़िस के टाइम से एक घंटा पहले ही तैयार होकर और पायल की तस्वीर को अपने हाथ में ले लेता है।
आ रहा हूँ मैं तुमसे मिलने, अपने प्यार की जंग में जीत कर रहूँगा। और जो मंगलसूत्र तुमने मुझे उतार कर दिया है ना, उसे एक बार फिर तुम्हें पहनाऊँगा। ये वादा है मेरा तुमसे और खुद से।
कुणाल आधे घंटे पहले ही ऑफ़िस पहुँच जाता है और जहाँ बाकी एम्प्लॉयज़ बैठते हैं, वहीं बैठ जाता है। थोड़ी देर में पायल और त्रिशा भी ऑफ़िस आती हैं। तुम?
हाँ तुमने ही तो कहा था कि आज से ज्वाइन कर लूँ।
पायल वहाँ से जाने लगती है कि कुणाल बोलता है।
आ, पायल मेरी सीट कौन सी होगी?
पायल आसपास देखती है और उसके केबिन के जस्ट सामने वाली सीट पर कुणाल को बैठने के लिए कहती है। वो वहाँ बैठो जाकर, तुम पर खास नज़र रखना ज़रूरी है। कुणाल मुस्कुराकर उस सीट पर जाने लगता है कि पायल बोलती है, और एक बात, पायल नहीं मैम।
Okay ma'am.
पायल अपने केबिन में चली जाती है। कुणाल भी अपनी सीट पर बैठकर काम करने लगता है। पायल अपने केबिन से कुणाल को देख रही थी। तुम चाहे जितना भी नाटक कर लो कुणाल मल्होत्रा, मैं तुम्हारा असली चेहरा सबके सामने लाकर रहूँगी। क्या कुणाल अपने प्यार का एहसास करा पाएगा पायल को? क्या होगा निशा का अगला कदम? क्या होगा इस एक दूसरे में उलझी जिंदगियों की कहानियों का अंजाम? कुणाल पूरी सच्चाई और मेहनत से अपना काम कर रहा था। पायल बहुत कोशिश करती थी कुछ ना कुछ ऐसा करे जिससे कुणाल कुछ रिएक्ट करे, पर वो बहुत शांति से उसकी हर बात सुन लिया करता था। ये बात पायल को अंदर ही अंदर बहुत परेशान कर रही थी। एक दिन त्रिशा अपने केबिन में थी। कुणाल उसके पास आता है। तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
आ, तुमसे कुछ बात करनी थी।
मुझसे? कहो।
मैं जानता हूँ मैंने जो कुछ भी तुम्हारे साथ किया गलत किया। मेरी और मॉम की वजह से तुम्हें बहुत कुछ सहना पड़ा। उसके लिए
माफ़ी मांगना चाहते हो? यही ना। पर एक बात बताना मुझे। क्या तुम्हारे माफ़ी मांगने से जो कुछ भी मैंने सहा, क्या तुम वो बदल सकते हो? वो वक्त जो निकल गया, क्या तुम वो वापस ला सकते हो? मेरी ज़िंदगी फिर से पहली जैसी बना सकते हो? जवाब तो कुणाल।
नहीं बना सकता। ना जो तुम्हारे साथ हुआ वो बदल सकता हूँ, ना वो वक्त वापस ला सकता हूँ और ना तुम्हारी ज़िंदगी पहले जैसी बना सकता हूँ। मैं जानता हूँ मैं माफ़ी मांगने के भी काबिल नहीं हूँ, पर फिर भी तुम्हारे सामने अपनी मन की बातें कहना चाहता हूँ, तुमसे कुछ मांगना चाहता हूँ।
त्रिशा हैरानी से उसे देखने लगती है। मेरा सब कुछ लेने के बाद अभी भी तुम्हें मुझसे कुछ चाहिए?
मैं जानता हूँ मैं जो कुछ भी कहूँगा तुम उस पर भरोसा नहीं करोगी, पर मैं ये भी जानता हूँ कि तुम कभी नहीं चाहोगी कि जो कुछ तुमने सहा वो कोई और लड़की भी सहे। इसीलिए मैं एक एनजीओ खोलना चाहता हूँ जिसमें उन औरतों को एक नई ज़िंदगी मिले, जो किसी वजह से अकेली रह गई हैं। वहाँ उनकी पढ़ाई से लेकर जॉब तक का सफ़र साथ तय किया जाएगा। ऑर्गेनाइजेशन तब तक उनका साथ देगी, जब तक वो अपने पैरों पर खड़ी नहीं हो जाती। इस कंपनी की हेड अब तुम हो। मैं बस तुम्हारे सामने अपनी मन की बात रखना चाहता था।
सोचूँगी।
थैंक्स.
वो जाने लगता है पर कुछ सोचकर रुक जाता है।
त्रिशा, मैं शायद आज तक ऐसा इसीलिए था क्योंकि मुझे कभी किसी से प्यार नहीं हुआ। मैं वो दर्द समझ ही नहीं पाया कभी, और ना ही किसी की खुशी मेरे लिए मायने रखती थी। पर आज कितनी अजीब बात है ना, जब मुझे किसी से सच्चा प्यार हुआ है, तब वो इंसान मुझसे नफरत करता है। आज मैं तुम्हारा दर्द समझ पा रहा हूँ।
ये कहते कहते कुणाल की आँखों में हल्के आँसू आ जाते हैं। त्रिशा उसे ऐसे देखती है।
चलता हूँ।
ये कहकर वो उस केबिन से बाहर चला जाता है। त्रिशा बस उसकी बातों के बारे में सोच रही थी। क्या कुणाल सच में बदल गया है? क्या उसे सच में पायल से प्यार है? लग तो कुछ ऐसे ही रहा है। वो यही सब सोच रही थी कि पायल उसके केबिन में आती है। त्रिशा, क्या हुआ? किस सोच में गुम हो? कुणाल के बारे में सोच रही थी। कुणाल के? उसने फिर से कुछ किया क्या? नहीं, कुछ नहीं किया। मैं बस सोच रही थी कि क्या कोई इंसान इतना बदल सकता है? हुआ क्या है? त्रिशा उसे कुणाल की कही हुई सारी बातें बताती है। ये सब कुणाल ने कहा? हाँ। पायल अपना मुँह दूसरी तरफ़ कर लेती है और कहती है तो उसके चक्कर में मत पड़, वो कभी नहीं बदल सकता। त्रिशा उसके सामने आकर खड़ी हो जाती है। पायल, सच सच बताना, क्या तुम्हें कुणाल में कोई बदलाव महसूस नहीं हुआ? एक बार अपने सारे गुस्से को भूलकर अपने मन से पूछो और सोचो, क्या तुम्हें सच में लगता है कि कुणाल कोई नाटक कर रहा है? और एक बात तुम कुणाल की बात सुनकर इतना अनकंफर्टेबल क्यों होने लगती हो? इस बारे में सोचना ज़रूर पायल। त्रिशा ये कहकर वहाँ से चली जाती है और छोड़ जाती है पायल को एक उलझन में। पायल केबिन से ही कुणाल की तरफ़ देख रही थी, जो ऑफ़िस के बाकी सारे एम्प्लॉइज के साथ बहुत घुल मिल गया था। वो अपनी नज़रें फेर लेती है। नहीं, ये सब सिर्फ़ एक नाटक है, ऐसा कुछ भी सच नहीं हो सकता। वो पास रखा पानी का ग्लास उठाती है और पानी पीती है। उसकी धड़कनें बहुत तेज हो गई थी। दूसरी तरफ़ निशा एक आदमी से मिलने जाती है और पायल की तस्वीर उसे देती है। यही है, इसी का मर्डर करना है और ऐसा करना है जैसे कि ये एक्सीडेंट लगे।
आपका काम मैडम हो जाएगा।
पर इस वारदात को अंजाम तुम्हें तब देना है जब मैं कहूँ।
ठीक है मैडम।
निशा उसे एक पैसों का बैग देती है। वो आदमी वहाँ से चला जाता है। सिर्फ़ तुम्हारी वजह से पायल, मेरा बेटा आज इस हालत में है। वो अपनी ही कंपनी में एक एम्प्लॉय की तरह काम कर रहा है। तुम्हारे प्यार ने उसे इतना मजबूर कर दिया है कि वो ये भी भूल गया कि वो कौन है। मेरी इतने सालों की परवरिश पर तुम्हारा प्यार हावी हो गया पायल। मैं अपने बेटे को इस हालत में और नहीं देख सकती। तुम्हें मरना होगा पायल, तभी मेरा बेटा फिर से पहला जैसा हो सकता है। तुम्हें तुम्हारे गुनाहों की सजा मैं देकर रहूँगी। निशा की आँखों में होता हाशा गुस्सा झलक रहा था। वहीं दूसरी ओर त्रिशा की कही बातों का ना चाहते हुए भी पायल पर असर होने लगा था। उसकी नज़र हर वक्त कुणाल को ढूंढती रहती थी और उसे जज किया करती थी। हर बार वो चाहती थी कि कुणाल कुछ ऐसा कर दे जिससे वो गलत साबित हो जाए, पर कुणाल उसे एक भी मौका नहीं दे रहा था।
कुणाल ने जो प्रोजेक्ट त्रिशा को बताया था, त्रिशा ने पायल से बात करके उसे पास करा लिया था। कुणाल उस प्रोजेक्ट का हेड था। कुणाल ऑफ़िस में कुछ काम कर रहा था, तभी त्रिशा कुणाल के पास आती है।
अरे त्रिशा, तुम यहाँ? वैसे अच्छा हुआ आ गई। मुझे तुम्हें कुछ दिखाना था। ये मैंने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स और कुछ कंपनीज़ जिनमें हम इनिशिएटिव के रिगार्डिंग बात कर सकते हैं, उनकी लिस्ट बनाई है। जब भी कोई ऐसी लड़की जो किसी तरह की प्रॉब्लम में हो या चीज़ें अफोर्ड ना कर पा रही हो तो उसकी पढ़ाई और टैलेंट के बेसिस पर कुछ सीट्स अलग से रिजर्व करने के प्लान के बारे में मैंने सोचा है।
कुणाल फिर थोड़ा हिचकिचाते हुए बोलता है,
आ, तुम्हें आइडिया कैसा लगा?
त्रिशा उसकी तरफ़ देखने लगती है और फिर बोलती है अच्छा है। कुणाल के चेहरे पर एक मुस्कान आ जाती है।
तो फिर ठीक है, तुम ये project Payal I mean Payal ma'am को दिखा देना और आप लोग जो भी डिसाइड करना मुझे बता देना, उसी हिसाब से मैं आगे की चीज़ें कर दूँगा।
कुणाल त्रिशा को फ़ाइल पकड़ाकर वहाँ से चला जाता है। त्रिशा उसे जाता हुआ देखती है और कुछ सोचकर पायल के पास आती है और उसे वो फ़ाइल देती है। पायल सारी चीज़ें पढ़ती है और बहुत खुश हो जाती है। दैट्स ग्रेट त्रिशा, कितना अच्छा आइडिया है तुम्हारा। अगर ये प्लान सक्सेसफुल हो गया तो हम ज़्यादा से ज़्यादा लड़कियों की हेल्प कर पाएँगे। यू आर ग्रेट वो खुश होकर उसे गले लगा लेती है। ये आइडिया मेरा नहीं है। तुम्हारा नहीं है तो फिर किसका है? कुणाल का। पायल थोड़ा परेशान होने लगती है। क्या हुआ? तुम्हारे चेहरे के भाव क्यों बदल गए पायल? ऐसा कुछ नहीं है। पायल, तुमने ये लड़ाई मेरे लिए शुरू की थी ना? आज मैं ही तुमसे कह रही हूँ कि उस कड़वाहट से आगे बढ़ो और एक निष्पक्ष तरीके से चीज़ों को देखो। कुणाल ने सबसे ज़्यादा बुरा मेरे साथ किया, लेकिन कहीं ना कहीं मैं भी उसके बदले हुए मन और स्वभाव को देख पा रही हूँ। तब भी मैं उससे बात करती हूँ। मुझे कोई बनावटीपन महसूस नहीं होता। कभी कभी तो लगता है कि ये वो इंसान ही नहीं है जिससे मैं नफरत करती थी। पायल बस उसकी बातें सुने जा रही थी। उसकी आँखों में आँसू आने लगते हैं। जब मुझे उसमें वो इंसान दिखता ही नहीं तो मैं उससे नफरत कैसे करूँ? उसमें मुझे एक इंसान ऐसा नज़र आता है जो मेरी इस सबसे अच्छी दोस्त से बेइंतहा प्यार करता है। त्रिशा कुणाल तुम्हारा पति? नहीं पायल, शादी मन का रिश्ता होता है। कुणाल ने मुझसे शादी इसलिए नहीं की क्योंकि वो मुझसे प्यार करता था और ना ही शादी के बाद उसे मुझसे प्यार हुआ। हम एक बंधन में बंधे ज़रूर, पर कभी भी उस रिश्ते को आगे नहीं बढ़ा पाए। वो कुणाल अलग था और आज का कुणाल कोई और है जो तुमसे बहुत प्यार करता है। तुम क्यों रोक रही हो खुद को? मत रोको और अपना लो उसे। अगर किसी को सच्चे दिल से अपनी गलती सुधारने के लिए बाद माफ़ी ना मिले तो दुनिया में कोई भी अपनी गलती ना तो कभी मानेगा और ना ही सुधारना चाहेगा, क्योंकि उसे पता होगा कि कभी माफ़ी तो मिलेगी ही नहीं। क्या तुम उसे एक ऐसा उदाहरण रखना चाहती हो दुनिया के सामने? जाओ पायल और अपना लो उसे। पायल आँखों में आँसू भरे हाँ में सिर हिलाती है और भागती हुई बाहर अपनी कार के पास जाती है और कुणाल से मिलने के लिए निकल जाती है। दूर खड़ा निशा का आदमी निशा को उसे फ़ोन करता है।
मैडम, वो लड़की पायल अभी अभी कार से निकली है।
तो देर किस बात की? कर दो पायल का एक्सीडेंट और ध्यान रहे, ये एक्सीडेंट एक्सीडेंट ही लगना चाहिए।
जी मैडम।
निशा फ़ोन काट कर पीछे मुड़ती है तो उसके सामने कुणाल खड़ा हुआ था, जिसने उसकी सारी बातें सुन ली थी।
आपने किसे पायल के पीछे भेजा है और क्यों?
आप पायल की जान लेना चाहती हैं? आप जानती भी हैं कि क्या कर रही हैं?
हाँ जानती हूँ, उसे उसके किए की सजा दे रही हूँ। जो उसने तुम्हारे साथ किया उसका खामियाजा उसे अपनी जान देकर चुकाना होगा।
आप उसकी नहीं बल्कि मेरी जान लेने को कह रही हैं। लेकिन आप एक बात ध्यान से सुन लीजिए, मैं मेरी पायल को कुछ नहीं होने दूँगा, समझिए आप?
ये कहकर कुणाल भागते हुए वहाँ से निकल जाता है। कुणाल, कुणाल! वो भी उनके पीछे जाती है। कुणाल रास्ते से पायल को लगातार फोन कर रहा था, पर कोई फोन नहीं उठा रहा था। दरअसल जल्दी में पायल अपना फोन ऑफिस में ही भूल गई थी। किसी काम से त्रिशा पायल के केबिन में आती है तो उसका फोन बजते हुए देखती है और रिसीव करती है। हेलो कुणाल।
त्रिशा, पायल कहाँ है?
वो तुमसे ही मिलने आ रही थी, जल्दी में अपना फोन यहीं भूल गई। पर हुआ क्या है, तुम इतने घबराए हुए क्यों लग रहे हो?
त्रिशा, पायल की जान को खतरा है।
वो उसे सब कुछ बताता है। अब क्या होगा कुणाल? पायल के पास तो उसका फोन भी नहीं है जिससे हम उसे इन्फॉर्म कर सके।
तुम टेंशन मत लो, मैं पायल को कुछ भी नहीं होने दूँगा।
वो फोन रख देती। तभी उसे सामने पायल की गाड़ी आती हुई दिखाई देती है और उसके बगल में उस आदमी की जो पायल की गाड़ी से अपनी गाड़ी बार बार लड़ाने की कोशिश कर रहा था। कुणाल उस आदमी की गाड़ी के सामने अपनी गाड़ी बढ़ाने लगता है, जिस वजह से उस आदमी को अपना एक्सीडेंट बचाने के लिए गाड़ी रोकनी पड़ती है। पायल कुणाल को देखकर गाड़ी रोक देती है। कुणाल गाड़ी से निकलकर उस आदमी को कॉलर से पकड़कर उसकी गाड़ी से निकालता है और मारने लगता है।
मेरी पायल को नुकसान पहुंचाएगा तू? तेरी हिम्मत कैसे हुई?
वो उसे मारे जा रहा था। पायल उसे रोकती है। कुणाल, कुणाल प्लीज रुक जाओ, क्या हुआ है? तुम इन्हें क्यों मार रही हो?
यह आदमी तुम्हारी जान लेने के लिए आया था।
क्या?
हाँ, मॉम के कहने पर।
पायल आँखों में आँसू भरे बस कुणाल को देखे जा रही थी।
मुझे माफ कर दो पायल, हर बार मैं और मेरा परिवार तुम्हारे दुख का कारण बन ही जाते हैं।
पायल अपनी उंगली उसके होठों पर रख देती है। कुणाल हैरानी से उसकी तरफ देखने लगता है। उसकी आँखों में भी आँसू आ जाते हैं। तभी पीछे से एक आवाज आती है, पायल। कुणाल पलटकर देखता है तो उसके सामने निशा बंदूक लेकर खड़ी थी और वो पायल पर गोली चला देती है। कुणाल पायल को धक्का मारकर गिरा देता है और गोली उसके कंधे पर लग जाती है और वो जमीन पर गिर जाता है। निशा के हाथ से बंदूक छूट जाती है और वो भागते हुए जख्मी पड़े कुणाल के पास आती है। पायल भी भागकर कुणाल के पास आती है। कुणाल, कुणाल, ये तुमने क्या किया बेटा? तुम बीच में क्यों आए? कुणाल, आँखें खोलो, तुम मुझे छोड़कर ऐसे नहीं जा सकते, मैं नहीं रह पाऊँगी तुम्हारे बिना। कुणाल को हॉस्पिटल लाया जाता है। त्रिशा और हेमंत भी हॉस्पिटल पहुँचते हैं। जब हेमंत को सारी बात पता चलती है तो वह एक जोरदार थप्पड़ निशा की मारते हैं।
तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ऐसा करने की? आज सिर्फ तुम्हारी वजह से मेरा बेटा इस हालत में है। तुमने आज तक इतना सब किया, मेरी जिंदगी खराब की, त्रिशा की जिंदगी खराब की, पायल की जान लेने की कोशिश की, पर इन सब के बावजूद तुमने क्या पाया?
तुम एक भी रिश्ता नहीं कमा पाई। तुम्हारे पास हर रिश्ता था, पर तुमने खुद उसे खुद से दूर किया। कुणाल पहले जैसा था ना, वो सिर्फ़ तुम्हारी परवरिश का नतीजा था, और जब उसने अपने आप को सुधारना चाहा तो तुमने उसे इस हालत में पहुँचा दिया। छी, कैसी माँ हो तुम।
बस इनफ, अब मैं एक शब्द भी नहीं सुनूँगी। आज मैं जैसी भी हूँ सिर्फ़ आपकी वजह से हूँ,
मेरी वजह से।
क्योंकि आपने मुझे धोखा दिया था। मैं शुरू से ऐसी नहीं थी। पच्चीस साल पहले मैंने आपको अपनी ही ऑफ़िस की एक लड़की काजल के साथ देखा था।
व्हाट? क्या बकवास कर रही हो तुम?
बकवास नहीं, सच है ये। हेमंत को हल्का सा कुछ याद आता है। हेमंत के कंधे पर एक लड़की सर रखकर रो रही थी और हेमंत उसे संभाल रहे थे।
I don't believe this. तुम उस बात को लेकर अपने मन में बैठी हो। अगर तुम्हें किसी बात का डाउट था तो मुझसे पूछती तो सही।
क्या पूछती, सब कुछ तो आँखों के सामने था। उसी दिन मैंने डिसाइड किया कि मैं अपनी ज़िंदगी में इतना आगे बढ़ूँगी कि कभी मुझे कोई धोखा देने की हिम्मत तक ना कर पाए। मैंने कुणाल को भी ऐसी ही परवरिश दी। मैं नहीं चाहती थी कि उसका लाइफ पार्टनर घर से बाहर जाए और मेरे बेटे को भी वही सहना पड़े जो मैंने सहा। इसलिए मैंने एक घर में रहने वाली लड़की चाहती थी अपने बेटे के लिए। कुछ गलत नहीं किया मैंने।
तुमने मुझे उस लड़की को गले लगाते तो देखा, पर शायद उसके पीछे का भाव नहीं समझा कभी। मैंने उसे किसी गलत भावना के साथ नहीं, बल्कि एक बड़े भाई की तरह संभाला था, क्योंकि उसके फियांसे को ट्यूमर डिटेक्ट हुआ था। उसे उसी वक्त ये बात पता चली थी और वो बहुत परेशान थी।
मैं नहीं मानती। हेमंत उसे अपने फ़ोन में उस लड़की की फ़ोटो उसके पति के साथ दिखाता है और कुछ मैसेजेस भी पढ़ाता है।
अब तो यकीन करोगी ना?
इसका मतलब?
इंसान को सेल्फ रिस्पेक्ट रखनी चाहिए, पर सेल्फ रिस्पेक्ट को ईगो नहीं बनने देना चाहिए। तुमने वही गलती करी। अगर ऐसा कुछ तुम्हें लगा भी था तो तुम्हें उसी वक्त मुझसे बात करनी चाहिए थी, पर तुमने ऐसा ना करके गुनाह और सजा अपने आप सोच लिया, जिसका नतीजा ये हुआ कि तुमने मेरी, अपनी, कुणाल, पायल और त्रिशा हम सबकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी।
मुझे माफ़ कर दीजिए, मैंने बहुत गलत किया। मैं आप सबसे माफ़ी मांगती हूँ। त्रिशा, पायल, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। नहीं मॉम, आप माफ़ी मत मांगिए। आपने जो किया गलत फहमी में किया। बस आपकी ये गलती हमें इसे ही सिखा गई कि ईगो को इतना भी बड़ा मत कर लो कि उसमें रिश्ते ही जल जाएँ। पायल सही कह रही है। पायल और त्रिशा दोनों निशा के गले लग जाती हैं। हेमंत जी के भी चेहरे पर एक संतुष्टि भरी मुस्कान थी। तभी वहाँ डॉक्टर आते हैं।
मिस्टर कुणाल अब खतरे से बाहर हैं, उन्हें होश आ गया है। क्या हम उससे मिल सकते हैं? जी बिल्कुल, पर आप में से पायल कौन है? कुणाल तब से यही नाम लिए जा रहे हैं।
मैं पायल हूँ। पायल कुणाल के पास उसके वार्ड में जाती है और उसके बगल में बैठकर रोने लगती है।
प्लीज़ पायल, रो मत, मैं तुम्हें रोता हुआ नहीं देख सकता।
मैं बहुत बुरी हूँ कुणाल, कितना कुछ किया मैंने तुम्हारे साथ और आज मुझे बचाने में ही तुम्हारी ये हालत हो गई।
नहीं पायल, तुम बहुत अच्छी हो, तुम्हारी वजह से ही मैं एक बेहतर इंसान बन पाया हूँ। बस अब सिर्फ़ एक ही तमन्ना है मन में।
पायल उसकी तरफ देखती है।
सारी ज़िंदगी तुम्हारे साथ बिताना चाहता हूँ। I love you.
I love you too. दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़ लेते हैं। उनके चेहरे पर एक मुस्कान थी। कुछ ही दिनों में कुणाल ठीक होकर घर वापस आता है। त्रिशा और कुणाल म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से डिवोर्स ले लेते हैं। त्रिशा उन्हीं के ऑफिस में काम करना जारी रखती है। निशा और हेमंत ने उसे बेटे की तरह अपना लिया था। निशा और हेमंत के बीच का रिश्ता भी ठीक हो गया था। आज कुणाल और पायल की शादी थी। दोनों मंडप में बैठे हुए थे। कुणाल उसकी मांग भरता है और वही मंगलसूत्र पहनाता है जो एक दिन पायल ने उसे निकाल कर दिया था। आज से उनकी और बाकी सबकी जिंदगी में एक नई सुबह हुई थी। आखिरकार कुणाल और पायल की कहानी उसके सही अंजाम तक पहुंच ही गई थी। आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताइएगा, ताकि हम ऐसी ही और कहानियां आपके लिए लाते रहें। Thanks for watching.